गुड मॉर्निंग, कैसे हैं भाई आप लोग? और एक पॉजिटिव मोटिवेशन के साथ और एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ हम लोगों को Crash Course को शुरू करना है, है ना। आप लोग मैक्सिमम लोग वही हैं जो इस बार एग्जाम में बैठने वाले हैं 2024 का Prelims एग्जामिनेशन, और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने पिछले साल भी दिया होगा, है ना, फिर से इस बार देने वाले हैं। तो कुछ कुछ चीजें हैं जो हम लोग पहले 5-10 मिनट उस बारे में बात करके फिर हम लोग आज पॉलिटी से अपनी चीजों को शुरू करेंगे। Good morning Nisha Kumari, <clears throat> Kazim Ansari, Bhavna, Jeeva, good morning भाई सभी को। देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि अभी यूपीएससी का जो पैटर्न है या जो Prelims का एग्जामिनेशन है वो किस लेवल पे वर्क कर गया है, है ना। देखो, आज से अगर हम लोग थोड़ा सा पीछे जाएं 2016-17 के आसपास की अगर हम लोग बात करें तो दो, 2016 में Prelims एग्जामिनेशन हुआ था, उसमें आप लोगों को पता होगा कि लगभग लगभग 116 कट ऑफ चली गई थी, है ना। कुछ लोग इसके बारे में जानते होंगे, कुछ नहीं भी जानते हैं तो मैं बता रहा हूं। अब उसमें हुआ क्या था, उसमें एक स्पेसिफिक मैगजीन है, उसी से बहुत सारे सवाल जो है यूपीएससी ने पूछ लिए थे, है ना, जिसमें से आपका योजनाओं पर बहुत सारे सवाल थे, जिसको आप कह सकते हो कि करंट अफेयर का एकदम भर दिया था पेपर, है ना। तो एकदम से कट ऑफ चली गई इतनी ज्यादा और यूपीएससी का ईगो जो है वो थोड़ा सा हो गया हर्ट यहां से, और यहां से चीजें बदलनी शुरू हो गई। 2017 में अगर आप देखेंगे तो फिर चीजें थोड़ी सी रिवर्स होती हैं, 102-3 पर कट ऑफ आता है और गिरता गिरता अब आप देखेंगे कि 2022 का जो ऑफिशियल हमारे पास पता है वो लगभग 87 के आसपास है। 2023 को लेकर ये कहा जा रहा है कि ये कट ऑफ हो सकता है 80 के आसपास भी हो। तो इसका मतलब क्या है कि 50% भी हम लोग नहीं पहुंच रहे हैं, है ना, उससे भी कम जो है यूपीएससी अब कट ऑफ में रह रही हैं चीजें। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये दो तीन चीजें। अब देखो, पेपर देने वाले लोग तो बढ़ रहे हैं ना। अगर हम लोग बात करें कि एस्पिरेंट जो अभ्यर्थी हैं उनकी संख्या तो बहुत ज्यादा है, फिर कट ऑफ कम क्यों जा रहा है? इवन आप 2019, 20 और 21 तक की कहानी इस तरीके से देखेंगे कि ऑनलाइन एजुकेशन वाला जो है वो बहुत ज्यादा प्रमोट हुआ है, है ना। घर घर तक सब लोग क्लासेस करने लगे और जो लॉकडाउन का ड्यूरेशन था उसमें बहुत सारे लोगों ने तैयारी को बहुत अच्छे से किया, क्योंकि पेपर थोड़ा पोस्टपोन हो रहा था तो लोग एकदम बेसिक को उठा के बैठ गए और चीजों को बहुत अच्छे से तैयार कर लिया। तो कंपटीशन का स्तर तो बहुत बढ़ गया है, है ना। आपने तैयारी अच्छी की बट उसके बावजूद भी कट ऑफ का कम आना ये संकेत है कि पेपर का जो स्तर है वो यूपीएससी ने बहुत अच्छा कर दिया है। अब आपको ये लगता है कि सर इसमें क्या कहें कि यूपीएससी की तारीफ की जाए कि उसने स्तर बहुत अच्छा कर दिया है, या यूपीएससी को लेकर एक, एक नेगेटिव परसेप्शन हम मन में डालें कि इसने ये सब करके गलत किया है। दो तरीके से टफ हुआ है पेपर। कैसे?
एक जो खास करके हिंदी मीडियम के लिए सीसेट एक बहुत बड़ा दुख बन के निकला है। अब मैं आपको ये भी बता देता हूं कि 2016-17 के बाद से सीसेट में क्या चेंज हुआ है, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। अगर आप देखो, मैं इसलिए ये समझा रहा हूं, अगर इस चीज को समझ के चलोगे ना तो ज्यादा दिक्कत नहीं होगी Prelims को इस बार डील करने में, वरना तो उसी माइंडसेट से फिर से बैठेंगे जो पिछले साल हुआ और फिर से वही रिजल्ट सेम टू सेम हम लोगों के साथ हो सकता है, है ना। तो थोड़ा सा ध्यान से समझो इसको। सीसेट जो था 2017-18 से अगर आप देखेंगे तो यहां से भी सीसेट का लेवल भी यूपीएससी ने उठाना शुरू किया। क्यों, मैं बताता हूं, उसका कारण भी बताता हूं। देखो 2014 में आपको पता है सीसेट को लेकर एक बहुत बड़े स्तर पर आंदोलन हुआ, है ना, हिंदी मीडियम की तरफ से किया गया, लोगों ने लाठियां खाई, मार वार खा के, इवन टीचर्स भी इन्वॉल्व हुए, और आगे चलकर हुआ क्या कि इसको क्वालिफाइंग पेपर बना दो। अब यहां से भी यूपीएससी का ईगो हर्ट हुआ। अब देख लीजिए, यूपीएससी ने कहा ठीक है 33% की बात है ना तो 33 ही लेके दिखाओ। अगर आप 33 पे आ रहे हो ना तो 33 66 मार्क्स चाहिए सीसेट में, आप उतना भी लेके दिखाओ। तो पहले तो दो तीन यूपीएससी को पता था कि अगर मैं शुरू के दो तीन सवाल में ही, जैसे मान लो 2015 का पहला पेपर हुआ तो उसके बाद से अगर वो करता तो एकदम से मैसेज चला जाता ना कि सीसेट को लेकर एकदम यूपीएससी का ईगो हर्ट हो गया, तो उसने दो तीन साल तो ज्यादा गेम की नहीं। 17 के बाद से उसने सीसेट का स्तर भी उठाना अच्छा खासा शुरू कर दिया। अब सीसेट टफ क्यों है ये भी मैं कुछ चीजें आपको बताता हूं। देखो एकदम सारी कहानी को बिल्कुल ध्यान से समझेगा। पहले सीसेट में क्या हो रहा था कि लगभग लगभग 30 या 27 सवाल जो हैं वो आपके किससे आ जा रहे थे, कॉम्प्रिहेंशन के, है ना। एक तो सवाल कॉम्प्रिहेंशन से थे और दूसरा ये सवाल थोड़े से इजी टू मॉडरेट थे, मतलब बहुत ज्यादा सब्जेक्टिविटी नहीं थी इसके अंदर। बट अब अगर आप देखेंगे, एक तो सवालों की संख्या कम कर दी गई है, 2022 में तो 23 सवाल पूछा है, 23 में फिर से थोड़ी संख्या बढ़ी, बट अगर आप एवरेज देखेंगे ना तो अगर मैं आपको ओवरऑल कहूं तो 24 से 25 सवाल से ज्यादा नहीं जा रहा है। तो इसका मतलब यह है, आइए आइए भी जल्दी से बैठिए, टाइम से आना भाई, ठीक है। इसका मतलब यह है कि एवरेज अगर हम लोग देखें 25 सवाल मान लो हैं भी सीसेट में, तो अगर हम 25 के 25 भी सही कर दें, 100% एक्यूरेसी से भी कर दें, तब भी हमारा सीसेट क्वालिफाई नहीं हो रहा है। क्योंकि सवाल कितने सही चाहिए, 27, है ना। तो 27 के आसपास सवालों को हमें सही करना है, तब जब हमारा सीसेट और गलत ना हो एक भी, तब आप कह सकते हो कि आपका सीसेट जो है क्वालिफाई हो गया है। तो इसका मतलब एक स्तर तो यहाँ पे खेल गया कि क्वेश्चंस की संख्या उसने कम कर दी। दूसरा स्तर क्या किया, ये जो 23 सवाल पूछे जा रहे हैं इसके अंदर भी सब्जेक्टिविटी बहुत ज्यादा है। अब आप कहोगे सर सब्जेक्टिविटी क्या होती है, बताते हैं। उसका मतलब ये होता है कि आप चाहे आप कॉन्सेप्ट को समझ गए हो, उसने कोई कॉम्प्रिहेंशन दिया, आप समझ गए उसको। अब वो पूछता है ना पूर्व धारणा क्या है, इसका पूर्व धारणा का मतलब क्या होता है कि भाई एग्जाम जब भी किसी ने ये पैराग्राफ लिखा होगा उससे पहले उसके मन में क्या चल रहा था, अब इसको कौन जज करेगा? अब मुझे लगता है आप जितने लोग बैठे हो अभी आप लोगों के मन में क्या चल रहा है मुझे नहीं समझ में आ रहा है। तो पैराग्राफ लिखने से पहले किसी को आप कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हो कि उसके मन में क्या चल रहा है, पहली चीज। दूसरा, मान लो आपने पैराग्राफ को पढ़ भी लिया और उसके बाद आपको लगा कि अच्छा ये चल रहा है, तो सिमिलैरिटी है ऑप्शंस की, तीन ऑप्शंस तो ऐसे हैं जो बहुत ही सिमिलर हो गए हैं पहले। अच्छा देखो, मुख्य संदेश अगर आपको निकालना है तो, तो वो सवाल आसान है, आपको पता है आपने पैराग्राफ पढ़ा और आपको समझ में आ जाएगा ओवरऑल उसकी चिंता क्या है, पानी की कमी की चिंता है, पर्यावरण उसकी चिंता है, किसी जीव को लेकर उसकी चिंता है, इकोनॉमी की ग्रोथ रेट कम होना उसकी चिंता, ये सब चीजें। बट अगर आप देखेंगे ये तो निकालना बहुत आसान है, बट उससे पहले उसके मन में क्या चल रहा था ये थोड़ा सा प्रेडिक्ट कर पाना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट, पहली चीज तो ये। तो इस तरह के सवाल बढ़ गए। अब यहाँ पे आती है सब्जेक्टिविटी, वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। हाँ
सर क्वेश्चन पेपर लेंथ भी तो काफी हो गया।
हाँ हाँ, अभी आ रहे हैं, अभी सारी चीजों पे आ रहे हैं, आप चिंता मत करिए, आपके सारे दुख जो है हम लोग करेंगे, एक एक बार चलते हैं। दूसरी चीज क्या है कि अगर हम लोग इसको सीसेट को एक, एक हमने देखा कि सीसेट में क्वेश्चन की संख्या कम हो रही है, एक हम देख रहे हैं कि क्वेश्चन में सब्जेक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ गया है, ठीक है। तीसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है कि मैथ का स्तर आप यूपीएससी का देखिए एडवांस लेवल पे चला गया है। रीजनिंग में तो फिर भी चलो, और रीजनिंग में इस बार तो 2023 में सवाल ही नहीं पूछे गए, और मैथ में बहुत अच्छा खासा डिफिकल्टी का लेवल चला गया है। ऐसे ऐसे टॉपिक जो कभी पूछे भी नहीं जाते थे, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, उसमें से अच्छे खासे सवाल यूपीएससी ने पूछे। और जो क्वेश्चन आप पढ़ते हो, जैसे मान लो जो जो चैप्टर आप पढ़ते हो, एवरेज हो गया, या फिर अगर आप देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, बेसिक जो अवधारणा है, रेशियो है, उसमें एक दो एक दो एक दो सवाल आपको दिखते हैं। तो अगर आप वो सारे टॉपिक्स भी करते हो तब भी आप दस बारह सवाल तक मुश्किल से पहुंच पाते हो। तो ये एक तीसरा स्तर की चीज है कि मैथ में स्तर जो है और इवन रीजनिंग में भी उसने अपना उठा दिया। अगर आप सभी स्तर पर डिफिकल्टी के स्तर को बढ़ाओगे तो बच्चे कैसे डील करेंगे, सबसे पहली चीज तो ये है ना। एक होता है आपने कॉम्प्रिहेंशन डिफिकल्ट कर दिया या सब्जेक्टिविटी कर दी, एक आपने चलो ठीक कर दिया कि भाई क्वेश्चंस जो है मैथ के, आप, आप रीजनिंग भी नहीं छोड़ रहे हो, रीजनिंग के क्वेश्चंस भी आप कम कर दे रहे हो। इसका मतलब अब देखो, अब यहां से दो तीन चीजें निकलती हैं। पहली कि क्या करें अब, या तो फिर से वही आंदोलन है ना कि बैठ जाए अपना, और जो लोग कह रहे हैं चाहे यूट्यूब वाले चाहे कोई भी, वो कह रहे हैं गड़बड़ हो गया है, यूपीएससी फिर से आंदोलन करना पड़ेगा, ये करना, वो सब तो सॉल्यूशन देखो अब है नहीं, क्योंकि किस चीज के लिए आंदोलन करोगे, ऑलरेडी क्वालिफाइंग पेपर है ये। अब इसमें और क्या चाहते हो, बीस परसेंट हो जाए, पंद्रह परसेंट हो जाए, यूपीएससी कह चुका है कि मैं तो ये सब करने वाला हूं नहीं, आप चाहे जो मर्जी कर लो। और मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट भी इस मामले में कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि उसको पता है ऑब्वियसली। देखो आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आईएएस स्तर का, देखो एक स्तर पर आलोचना तो यूपीएससी की इस मामले में बनती है कि आपने सभी स्तर पर इशू क्रिएट कर दिया है, है ना। खास करके आप सोच के देखिए, फिर से अगर देखेंगे ये पेपर जो है ये इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले लोगों के लिए ज्यादा ईजी हो गया है।
ऐसा नहीं है कि वो लोग भी क्वालिफाई कर पा रहे हैं, बट कम से कम उनके फेवर में जाता हुआ ये एग्जाम दिख रहा है, है ना। दूसरी चीज, आप देखो जीएस में इतने सारे नंबर लेने वाले बच्चे भी यूपीएससी के मेंस एग्जामिनेशन में नहीं बैठ पा रहे हैं, तो कंपटीशन तो बचा ही नहीं। उन लोगों के साथ कंपीट कौन करेगा? जब जीएस वाले जाएंगे तभी तो उनके साथ कंपीट करेंगे ना। वो लोग ठीक ठाक लिख के भी एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर पा रहे हैं मेंस में, कोई कंपटीशन नहीं बचा है। दूसरा, अब एक चीज यहाँ पे देखो तो इसको क्या करें, कुछ नहीं करना है, इसकी तैयारी करनी है सबसे पहली चीज, और कोई ऑप्शंस है नहीं, कोई विकल्प नहीं। चाहे जीएस हो चाहे सीसेट हो, आपके पास ना तो कोई शॉर्टकट है, आपको अपना बेसिक बहुत अच्छे से क्लियर करके फिर आगे बढ़ना होगा, है ना। एक इन्होंने किसी ने कहा कि भाई इसमें एक लेंदी बहुत कर दिया है पेपर, ये भी सही बात है। चाहे जीएस का पेपर आप उठा के देखेंगे, आप सीसेट का पेपर उठा के देखेंगे, आपको बहुत बड़ा पेपर दिखेगा, उसको पढ़ने में भी टाइम जो है बहुत ज्यादा कंज्यूम हो जा रहा है, और बार बार अगर आप सीसेट के कोई कॉम्प्रिहेंशन को पढ़ते हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम, दिक्कत आपको देखने को मिलती है। ये मैं आपको बता रहा था कि भाई क्यों ऐसे कारण है कि यूपीएससी में एक स्तर डिफिकल्टी का कि सीसेट है आपका दुख। चलो इसको तो आप लोग अपने स्तर पर डील करेंगे। अब हम लोग आते हैं जनरल स्टडीज। देखो जिनका ये हो गया, मान लो पहली बात तो मैं फिर से दोहरा देता हूं, Crash Course है तो बहुत ज्यादा जरूरी है, इसका रिस्क मत लीजिएगा पहले वाले का, क्योंकि अगर ये नहीं होता है ना तो इसका कोई फायदा है नहीं, आप भी जानते हैं। तो इसको और इसको रखना इस बाउंड्री पे मत, ये मत सोचना कि मेरे 70 75 नंबर का तैयारी मेरी हो जाए बस मेरा, यही सबसे बड़ी गलती है। आप कभी भी टारगेट के आसपास की तैयारी करोगे ना तो आप फंसोगे। जरूरी है कि आप कम से कम 100 प्लस मार्क्स की यहाँ पे प्रिपरेशन करके चलो, और वो उसके लिए आपको सीधी बात, अगर आपको 100 नंबर लेना है ना तो आपको तीनों सेगमेंट को टच करना ही पड़ेगा, ठीक है, तीनों सेगमेंट को। एक दो लाइनें और यहाँ पे सीसेट को लेकर ही बता देता हूं। देखो जब पेपर में भी आपको सीसेट को डील करना है ना तो सबसे पहले आपको रीजनिंग के सेगमेंट को उठाना चाहिए, चाहे वो कितना भी है। दूसरा आपका मैथ होना चाहिए, तीसरे पे आके कॉम्प्रिहेंशन को उठाओ। मैं क्यों ये कह रहा हूं, अगर आप कॉम्प्रिहेंशन सबसे पहले उठाते हो तो आपका डेढ़ घंटा चला जाए, क्योंकि आप सही करने की कोशिश करोगे, सही सही सही, गलत ना हो गलत ना हो, बार बार कॉम्प्रिहेंशन को पढ़ोगे, स्लो पढ़ोगे, आपको पता है टाइम, और देखना आप ये चीज, डेढ़ घंटे का समय निकल चुका होगा और आपको लगेगा आपने सिर्फ 25 क्वेश्चन भी नहीं किए, 23 क्वेश्चन भी नहीं किए, तो फिर एकदम से जो है कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। 30 मिनट बचे हैं, अब मुझे मैथ भी करना है, रीजनिंग भी करना है, मैं कैसे करूं। और लास्ट के टाइम पे मैथ रीजनिंग में दिमाग नहीं चलता है, लास्ट के टाइम पे नहीं चलता है। उसके लिए जरूरी है कि आप पहले से आपके पास कम से कम समय बचाओ चीजों के लिए, वो बहुत ज्यादा जरूरी है, और यही प्रॉब्लम आपकी यहाँ पे क्रिएट होती है। तो अगर आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से करना हो तो आप हमेशा इस सीक्वेंस में पेपर को अटेम्प्ट करिएगा, क्योंकि देखो अगर आप, मैं आपको एक ही चीज कहता हूं, मान लो आप 1 घंटा 20 मिनट यहाँ पे दे देते हैं और आप यहाँ पे चलो मान लो 15 से 20 सवाल भी निकाल लेते हैं, ज्यादा नहीं तो ये तो सॉलिड वाले सवाल हो गए ना आपके पास। अब आपके पास एक क्या फायदा होगा, जैसे 30 से 35 मिनट का समय बचा है या 40 मिनट का समय बचा है, उसमें आपको कॉम्प्रिहेंशन डील करना है। एक सबसे बड़ी चीज तो आप स्पीड में पढ़ोगे उसको, ऑब्वियसली। और कॉम्प्रिहेंशन को स्पीड में किया जा सकता है, मैथ को नहीं किया जा सकता, रीजनिंग को स्पीड में नहीं किया जा सकता, कॉम्प्रिहेंशन को स्पीड में किया जा सकता है। दूसरी चीज, अब जैसे यहाँ पे मान लो 25 सवाल है, आप कितना भी उसको एक्यूरेसी लाके देख लो, जो आंसर है वही आंसर आप दोगे। कोई एक दो सवाल होंगे कि आपके गलत बैठेंगे जल्दी करने से, बाकी वरना अगर आप देखेंगे ओवरऑल अगर आप मान लो 17 से 18 सवाल भी इसमें सही कर रहे हैं तब भी आपकी कहानी बेटर बैठ रही है। तब आप देख लो 20 सवाल भी इधर पहुँचते हैं और उधर से 15 सवाल आपके पास, बहुत इजीली आपका सीसेट क्वालिफाई हो जाता है। ठीक है, ये सॉलिड कम से कम आप क्वालिफाई कर जाओ। और अगर आप कॉम्प्रिहेंशन के बेस पे बैठे और हिंदी मीडियम मैंने देखा है कॉम्प्रिहेंशन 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 से नहीं होगा। और सबसे बड़ी चीज ये है, इस बार उसने बढ़ाकर 27 सवाल कॉम्प्रिहेंशन में किए हैं, हो सकता है अगली बार या इस बार सवाल 20 ही आए, क्या करोगे आप वहाँ पे? ठीक है, तो जो डिफिकल्टी वाले क्वेश्चंस है जिनमें आ ही रहा है, जैसे रीजनिंग में अगर आप लोग देखेंगे सिलोलिज्म से हर बार क्वेश्चन, जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन पिछले 2-3 साल से बहुत बार पूछ रहा है, इवन प्रोबेबिलिटी आप देखेंगे उसमें ज्यादातर सवाल पूछे जा रहे हैं। नंबर सिस्टम जो है बहुत डिफिकल्टी हो गया, पहले होता था 9 से 10 सवाल सीधे नंबर सिस्टम से आते थे, बट पिछले दो, एक दो सालों में देखेंगे तो उससे सवाल गिरते हुए आपको दिख रहे हैं। But number system basic math को करने के लिए आपको बहुत अच्छे से करना जरूरी। अब थोड़ा सा हम लोग जीएस के बारे में कहानी को देखते हैं। सीसेट वाला तो खैर आप लोग अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे और इवन आप तैयारी भी उसकी कर रहे होंगे। इसमें क्या करना है, कैसे टफ हो गया ये, या इसकी प्रॉब्लम कहाँ पे बढ़ी, और 2023 और 22 ये दो पेपर हमें किस तरह का सिग्नल दे रहे हैं। देखो, ये जो आप लोगों को पता होगा कि कोविड के बाद से जो पेपर हुआ है, 2020 का जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन था ना, उसको आप उठा के देखेंगे आप क्या बदलाव है उसमें पता है। स्टैटिक पोर्शन बहुत ज्यादा पूछा गया है। ये वही साल है जिसमें एग्रीकल्चर में बहुत सारे सवाल पूछ लिए गए थे, कृषि सेगमेंट में दो जगह से, एक एग्रीकल्चर आप इकोनॉमी में पढ़ते हो, एक एग्रीकल्चर आप ज्योग्राफी में पढ़ते हो, दोनों को मिला के बहुत सारे सवाल पूछे गए। और ये वही पेपर है जिसमें करंट अफेयर ज्यादा नहीं पूछा गया। ठीक है, अब इसी सेगमेंट को यूपीएससी ने आगे कंटिन्यू किया है। ठीक है, एक यहाँ पर चेंज और हुआ था जो मैं कई बार बताता रहता हूं क्लास में। 2020 में साइंस एंड टेक में जो हमारा जोन चलता था कि ऑल द अबव डी, इसको बंद कर दिया है। होता था ना कि साइंस एंड टेक में डी क्वेश्चन ज्यादा आप बैठते थे, वही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कहाँ पे, तो आप सब जगह करके आते थे। सवाल कैसे बदला वो पता है? जैसे मैं आपको कहता हूं, पहले वो सवाल पूछता था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कहाँ पे हो सकता है भविष्य में, ये सवाल तो एग्जामिनर को भी नहीं पता है कहाँ पे हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। हो सकता है जिस दिन पेपर हो रहा उसी दिन कुछ नई रिसर्च हो जाए, और जिस सेगमेंट को उसने मना किया उसी, तो वो क्या करता था, सभी वो रिस्क नहीं लेता था। फिर उसने कहा कि ये तो गड़बड़ है, बच्चे तुक्के से सही कर जाएँगे, टेक्नोलॉजी भी पूछनी है और मैं भी नहीं फंस जाऊँ, तो इसलिए उसने क्या किया एग्जामिनर ने, उसने कहा वर्तमान में वर्तमान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कहां पे हो रहा है, तो आप सवाल खड़ा नहीं कर सकते हो। आज कहां तक हो रहा है ये बताओ, या जिस दिन तक पेपर बन रहा है, एक महीने पहले आपका पेपर बनता है, जैसे मान लो इस बार 26 मई को एग्जामिनेशन है तो 15 अप्रैल के आसपास आपका पेपर प्रिपेयर हो जाता है। मतलब एक रफ आइडिया है कि एक महीने तक पेपर हो जाता है। कई बार वो क्या करता है, 98 क्वेश्चन बना के रख देता है, कब तक, लगभग 15 अप्रैल तक, और दो क्वेश्चंस रखता है वो एक मई के आसपास के करंट अफेयर का उठा के आपको ट्रैप करने के लिए, ताकि यूपीएससी एक सिग्नल दे सके, एक तो मैं अपडेटेड हूं, एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन पूछूंगा, एक आप मुझे तय नहीं कर सकते कि आप 15 अप्रैल तक करंट अफेयर पढ़ो, आपको मई का भी पढ़ना पड़ेगा, फर्स्ट वीक। ऐसे उसने पिछले 2-3 सालों के पेपर में किया है, तो वो 98 क्वेश्चन तक तो प्रिपेयर कर लेता है, एक या दो क्वेश्चन छोड़ देता है जो वो यहां से उठा के और प्रिंट करते तुरंत पेपर जो है भेजना शुरू कर देंगे। 26 मई का एग्जाम है तो वो 15 मई तक पेपर, 20 मई तक सबके पास भेजना शुरू कर देता है। चलो अब देखो यहां से अब हमें फिर क्या एक सिग्नल निकलता है। एक तो कुछ लोग कहते हैं कि करंट अफेयर करने की जरूरत नहीं है, मैं इस मामले में बिल्कुल आपको नहीं कहूंगा, उसका रीजन है करंट अफेयर डायरेक्ट चाहे ना पूछा जा रहा हो बट इनडायरेक्ट करंट अफेयर पूछा जा रहा है, है ना। एक होता है करंट अफेयर जिसको हम लोग लेटेस्ट बोलते हैं, एक होता है कॉन्टेम्परेरी करंट अफेयर, है ना, पिछले 2-3 सालों का करंट अफेयर। उसमें बड़ी बड़ी चीजें यूपीएससी ने पूछी, कई एग्जांपल्स मैं देता रहता हूं, जैसे बायोटेक्नोलॉजी को लेकर सवाल पूछा गया था, बहुत पुराना सवाल था लेकिन 2022 में पूछा गया, है ना। इस बार भी ऐसे कई सवाल आए हैं, 2023 में भी जो पहले बताया गया था, जैसे यूरोप और भारत के बीच में एक समझौता हुआ था, वो समझौता 2020 में हुआ था ट्रेड को लेकर, और उसी समझौते पर सवाल जो है पूछा गया है आपका 2023 के prelims एग्जामिनेशन, है ना। तो एक तो सबसे पहली चीज करंट अफेयर को छोड़ना नहीं है, पुराना करंट अफेयर सबसे पहली चीज मैं आपको बता रहा हूं कि करंट अफेयर आप कंटेम्प्रेरी फॉर्म में बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। दूसरी चीज, आप 100% अपने आप को तो प्रिपेयर नहीं कर सकते हो, ये आपको भी पता है, और 100 मार्क्स हमें 100% चाहिए भी नहीं, हमें 200 में से 200 नंबर तो चाहिए नहीं, तो हमें चाहिए कितना? हमें बस इतना चाहिए कि हमारा मेंस में लिखने के काबिल बैठ जाएं, बट तैयारी थोड़ी सी ज्यादा करनी होगी क्योंकि अगर 100 की लेके चलोगे तो दिक्कत हो जाएगी। हमें बस कट ऑफ को क्वालिफाई करना है, तो उसके लिए क्या जरूरी है, हमें ये देखना है कि कितने ऐसे सब्जेक्ट हैं जिससे हमारा ये वाला रेंज जो है, मान लो 80 नंबर की कट ऑफ, ये क्वालिफाई हो जाए। कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिन पर हम लोग अच्छे से काम करें, हम वहां तक पहुंच सकते हैं। पहला, इसमें से 3-4 सब्जेक्ट है। एक है आपका पॉलिटी, ठीक है, दूसरा है आपका इकोनॉमिक्स इको, तीसरा है आपका एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी। इस बार ज्योग्राफी भी मिलाकर वो थोड़ा सा अच्छे खासे सवाल पूछा है। चौथा सेगमेंट अगर आप देखेंगे तो आपको हिस्ट्री दिखेगी।
plus current affair. अगर इतना भी कर ले जाते हो ना तब भी ये रेंज क्वालिफाई हो जाएगा जो आपको चाहिए, क्योंकि अगर ओवरऑल मिला के भी देखें ना तो इसमें से ही अच्छे खासे सवाल लगभग 65 से 70 सवाल तो इसी में से, और 70 का मतलब ये है 140 मार्क्स, तो उतने तो हमें चाहिए भी नहीं। हम अगर इसमें से लगभग 55 के आसपास भी सवाल सही बैठा लें तब भी हमारा चल जाएगा, मतलब 15 सवाल गलत भी कर सकते हो आप तब भी आपकी दिक्कत नहीं। दूसरी चीज ये है तो फिर इन सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से करना। अब इन सब्जेक्ट का मतलब ये नहीं है कि आप कैसे पढ़ रहे हैं, देखो कॉन्सेप्ट के बिना तो कोई भी चीज होगी नहीं। आप यूपीएससी ने डिफिकल्टी इस बार अगर आप देखेंगे तो लगभग 58 सवाल ऐसे पूछे हैं जिसमें उसने पेयर वाला सिस्टम चलाया है। ऊपर में से तीन में केवल एक पेयर सही है, केवल दोनों सही हैं, तीन सही हैं। पहले तो एलिमिनेशन वाला आप लोग जानते होंगे, पहले क्या था, वन टू सही है, वन थ्री सही है, वन टू थ्री सही है या टू थ्री सही। तो अगर आप टू निकाल देते थे, गलत मान लो एलिमिनेट कर दिया, तब भी आपका आंसर आ गया। अगर आप वन निकाल देते थे तब भी आपका आंसर आ गया। कोई भी निकाल दो आप तो आपका आंसर तक पहुंच जाते थे। अब वो ऐसा वाला तो है नहीं, अब आपको तीनों के तीनों जो ऑप्शंस हैं वो पता होने चाहिए, तब जाकर आप सवाल को डील कर सकते हो, वरना आपको प्रॉब्लम होगी। तो इसको डील करने के लिए कि आपके तीनों सवाल आपको पता हो, आपको कॉन्सेप्ट पे काम करना होगा हर सब्जेक्ट, ठीक है। हर सब्जेक्ट में अगर आपका कॉन्सेप्ट तीन से चार सब्जेक्ट में अच्छे से काम कर लो तो आपका Prelims में दिक्कत नहीं होगा। उसी रेंज से चलना है, ज्यादा दिमाग लगाने के चक्कर। अब जैसे एनवायरमेंट, हर सब्जेक्ट को करने का एक तरीका है। जैसे मैं कहता हूं पॉलिटी, तो पॉलिटी को हम लोग इस तरीके से करेंगे, करेंगे हम सारा ही पॉलिटी, लगभग हमारी तेरह चौदह क्लास है पॉलिटी में, Crash Course में लगभग तीन घंटे की आपकी डेली क्लास चलेगी, है ना। तो आप एक ओवरऑल एवरेज मानेंगे तो चालीस घंटे हम लोग पॉलिटी को पढ़ने वाले हैं, और चालीस घंटे बहुत हैं जिन लोगों ने तैयारी कर रखी है पॉलिटी को रिवाइज करने के लिए, है ना, क्योंकि इसमें तेरह से चौदह सवाल हैं और चौदह सवाल अगर हम लोग अच्छे से करते हैं, और मैं तो हमेशा आपको कहता हूं इसमें अपनी नाइन्टी परसेंट की एक्यूरेसी लेके चलिए, दस परसेंट तो देखो हर हंड्रेड परसेंट कोई भी सही नहीं हो सकता है। मीनाक्षी, अमरजीत, शमा, शबिया, खुशबू, रानी, कृतिका, परमिला, पूजा, रेशमी, पंकज बाबू, सबको गुड मॉर्निंग भाई। ध्यान से सब लोग फोकस करके चीजों को सुनेंगे, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट के बिना चीजें पॉसिबल नहीं है, तो वो आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। दूसरा, अगर आप लोग देखेंगे जैसे सब्जेक्ट में भी अगर आपको चीजें देखनी है, जैसे मान लो मैं आपको कहूं पॉलिटी को प्रिपेयर करने का एक तरीका ये है, सबसे पहले एक ओवरऑल प्रिपरेशन आपकी होनी चाहिए कि आपको सब कुछ पता हो। जितने सब्जेक्ट जितने भी टॉपिक्स है ना, पॉलिटी को एक बार तो आपको गो थ्रू आप अभी तक हो भी गए होंगे और एक बार तो उसको पूरा ही पढ़ना है। कभी भी आपको किसी भी एग्जाम का शॉर्टकट नहीं होता है, एक बार पूरा पढ़ेंगे। अभी जो आपका टाइम पे है ना, अब हम लोग सेलेक्टेड होना चाहिए।
जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको कहूं, आप लोग खुद जानते हैं, मुझे सिर्फ आपको बताना है, फंडामेंटल राइट एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से हर बार सवाल है ना। प्रियम्बल एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से आपको लगभग हर बार सवाल दिखेगा। सुप्रीम कोर्ट में से हर बार आपको सवाल दिखेगा। डीपीएसपी में से हर बार आपको सवाल दिखेगा। हिस्टोरिकल जो आपका बैकग्राउंड है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, संवैधानिक पृष्ठभूमि है, उसमें से आपको हर बार कोई ना कोई एक्ट पे सवाल आता हुआ दिखेगा। संसद एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको सवाल दिखेगा। राष्ट्रपति एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको सवाल दिखेगा। आप खुद सोच के देखिए, ये जो बोर्ड पे लिखा हुआ है, क्या पॉलिटी इसी के आसपास घूमता हुआ नहीं दिख रहा है? सिर्फ इसी के आसपास घूम रहा है। जब हमें पता है कि ये सिग्नल है, ये वाला टाइम, ये सब्जेक्ट ही है या ये टॉपिक है, तो उसी को अच्छे से प्रिपेयर कर लिया जाए ना, है ना। तो अब जो है आपकी तैयारी एक स्पेसिफिक जोन में होनी चाहिए। अब ये नहीं है कि सब कुछ पढ़ लो, अब कुछ नया, जैसे धीरे धीरे अभी तो समय है थोड़ा सा, चीजें आने वाले टाइम में आप लोग देखोगे, बट जैसे ही यूपीएससी, आप ये मान लो कि फरवरी या मार्च मिड तक आप जाते हो, कुछ भी नया पढ़ने से बचना होता है, नई चीजों को पढ़ने से छोड़ देना है, जो पढ़ लिया है उसी को रिवीजन पे ज्यादा फोकस करना है। ये तो आप लोगों ने बहुत सारे टॉपर से सुना होगा, कौन सी चीज कि देखो, अगर आप लोग ज्यादा चीजें पढ़ने से अच्छा है कि जो आपने पढ़ रखा है उसका रिवीजन ज्यादा करो। ये तो आपको हर किसी ने बोला होगा ना कि एक किताब, दस किताबें पढ़ने से बेटर है कि एक किताब को ज्यादा बार पढ़ा जाए, है ना। तो वो रिवीजन वाला सेगमेंट आप लोग पैरेलल रखिएगा इन चीजों को लेकर। हम लोग आज पॉलिटी से कहानी को शुरू करेंगे, है ना, और साथ में फिर उसके बाद में देखेंगे जिस तरह से आपका इकोनॉमी भी और साथ में to the point current affair भी इसमें चलेगा। वो सब चीजों के लिए मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले पॉलिटी में <clears throat> पॉलिटी में मैंने आप लोगों को बता दिया है कि हम लोग कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स पे ज्यादा फोकस करेंगे जिसमें सवाल ज्यादा पूछ पूछ रहा है यूपीएससी बार बार, बट हम लोग करेंगे मैक्सिमम चीज, है ना। तो 40 घंटे हैं हमारे पास, तो हम लोग, मेरी कोशिश ये है आपका रिवीजन पूरा हो जाए पॉलिटी में। उसी तरीके से इकोनॉमी अगर हम लोग करेंगे तो पूरा रिवीजन हो जाए, बट जहां जहां पे सवाल बनने की संभावना रहेगी वहीं वहीं पे मैं आप लोगों को बताता रहूंगा कि इन चीजों पे थोड़ा सा ज्यादा फोकस करिएगा। देखो एक चीज मैं आपको पहले बता देता हूं, देखो अभी जो यूपीएससी 2023 का भी पेपर पूछा है, ठीक है, या जिस स्तर पर वो चल रहा है, उसमें एक दो चीजें तो आपको ध्यान रखनी है। देखो सिर्फ हार्डवर्क या जिसको मैं कह दूं कि नॉलेज, सिर्फ इस चीज से भी काम नहीं होगा, ये तो आपको मानना पड़ेगा, है ना। नॉलेज वाले तो बहुत भर भर के बैठे हैं लोग, तो फिर क्या चीज चाहिए, थोड़ा सा कॉमन सेंस का भी आपको यूज करना होगा। ये अब यूपीएससी ने पेपर में कर दिया है। पहले नॉलेज के बेस पे पेपर निकलना था, कोई ज्यादा दिक्कत थी नहीं, बट अब जो है कॉमन सेंस के सवाल भी हैं।
एलिमिनेशन वाला प्रोसेस खत्म कर दिया गया है। जैसे मैंने आपको बताया है कि बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो चलते थे, अगर किसी में सिर्फ लिखा हुआ है या कोई ना वाला सब्जेक्ट है, नेगेटिव स्टेटमेंट है, तो वो गलत ही गलत हो, सिर्फ लिखा हुआ तो वो गलत ही गलत हो। अब वो सब चीजें यूपीएससी ने खत्म कर दी। एक सवाल भी मैं कई बार बताता रहता हूँ क्लास में, एक बार पूछा था कि जो एशियाई शेर है वो सिर्फ भारत में पाया जाता है, है ना, और वन हॉर्न राइनो जो है, एक सींग वाला गैंडा, वो भी सिर्फ भारत में पाया जाता है, और दो कुबड़ वाला ऊंट वो भी सिर्फ भारत में पाया जाता है। अब तीनों स्टेटमेंट में सिर्फ, तो किसको एलिमिनेट करोगे? यहां पे तो प्रॉपर नॉलेज चाहिए। बहुत सारे लोगों को यह भी नहीं पता है कि थार मरुस्थल पाकिस्तान में भी फैला हुआ है। मतलब हम लोग देखते हैं कि बाउंड्री जो है हमारी मरुस्थल में है राजस्थान के साथ, तो वहां पे मरुस्थल क्या मतलब रुक जाएगा? मरुस्थल को ये पता है कि नहीं ये भारत की बाउंड्री है बस, और बाउंड्री तो अब बनी है ना 1947, पहले तो मरुस्थल को नहीं पता था ना इतने सालों से कि दो उन्नीस सौ सैंतालीस में एक देश बनेगा, तो मुझे तो देखो हद अपनी क्रॉस नहीं करनी, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। तो मरुस्थल तो वहां, ये कॉमन सेंस की बात है। अब ये सवाल में मान लो यूपीएससी में पूछ ले वो कि थार मरुस्थल जो है वो सिर्फ और सिर्फ भारत में है, तो वहां पे तो सवाल दिमाग में ही अपने आप आने लगता है कि आज तक तो सुना नहीं है कि पाकिस्तान में, बट कॉमन सेंस तो यूज कर सकते हो ना कि क्षेत्र तो वही है। तो इसके बिना भी चीजें थोड़ी सी फंसेंगी, और कॉमन सेंस भी जो है ये नॉलेज के साथ ही वर्क करता है। इसको यूज कब करना है? देखो सबसे पहला आपका पेपर में आपको नॉलेज को अप्लाई करना है, ज्ञान के बेस पर चीजों को डील करने की कोशिश करनी है सबसे पहले। दूसरी चीज, जब ये भी ना हो फिर देखना क्या एलिमिनेशन का थोड़ा बहुत कुछ चल रहा है क्या, चीजें देखना इस। तीसरा आपको ये फोकस करना है, तब आपका कॉमन सेंस वाली चीजें आती है। और मैं आपको कहता हूं देखो अब एक थोड़ा सा ये भी देख लो कितने सवाल यूपीएससी में आपको अटेम्प्ट करने चाहिए। ये बड़ा एक सवाल हर किसी के माइंड में रहता है, कितने सवाल अटेम्प्ट करने चाहिए। अब देखो दो तरीके के लोग हैं। पहला पर्सन ये है जो कहता है कि मेरी एक्यूरेसी बहुत ज्यादा है। अब कुछ लोग हैं जो 65 ही अटेम्प्ट करते हैं और उसी में क्वालिफाई कर लेते हैं, बट ऐसे कुछ कुछ महात्मा है, हर कोई नहीं हो सकता ऐसा कि गलत ना हो, आप एकदम एक्यूरेट हो। और आप ये चीज सोच के देखो, मान लो आप दो साल से तैयारी, मिनिमम मुझे लगता है हर बच्चा दो साल करके फिर ही बैठता है, कई लोग एक साल करके भी बैठ जाते हैं, बट फर्स्ट अटेम्प्ट में मुझे लगता है वो जो लोग एक साल वाले होते हैं उनको थोड़ा समझने में एक साल लगता है। अब आपने दो से ढाई साल लगभग आपने दे रखे हैं और आप इतना रिस्क लेके आना चाहोगे कि 65 ही अटेम्प्ट करके आप आ जाओ, है इतनी रिस्क बियरिंग कैपेसिटी कि नहीं मैं तो 100% मशीन हूं, ऐसा नहीं पॉसिबल है। तो फिर क्या एक स्पेसिफिक जोन होना चाहिए कि हम इतना अटेम्प्ट करें? मेरा मानना यह है जिस हिसाब से यूपीएससी अभी पूछ रहा है, आप 85 क्वेश्चन तक जा सकते हैं।
एक दो बढ़ भी जाए कोई दिक्कत नहीं, अपने आप को 90 से तो नीचे ही रखना है। 100% राजा बनने की कोशिश नहीं करनी है कि मैं 100 का 100 करके आऊं। आपका, मैं लिख के देता हूं कि आपका गलत ही होना है। क्यों? अब देखो, मैंने आपको कहा कि 85 अटेम्प्ट करना है। अब इसमें क्यों मैंने कहा, इसके पीछे भी एक साइंटिफिक लॉजिक है। जैसे कुछ सवाल ऐसे होते हैं उसकी रेंज होती है, वैसे तो दस, 8 से 10 सवाल होते हैं, 10 से 12 सवाल होते हैं जो किसी को भी नहीं आते, किसी को भी बिठा दो आप, वो नहीं डील कर पाए। ये सबसे बड़ा सच है। वो यूपीएससी ने जानबूझ के डाले होते हैं कहीं से। अब देखो एक बात बताओ, मैं अगर आपको एक बात बोलूं, वैसे मैं यूपीएससी की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, मुझे लगता है इससे सम्मानजनक निकाय भारत में कोई नहीं हो सकता है जिसने अपना स्तर अभी तक बना के रखा है, है ना। इतना बेहतरीन, इतने खूबसूरत सवाल फ्रेम करना बहुत छोटी मोटी बात नहीं है। बट मैं अगर आपको कहूं कि आपको यूपीएससी का पेपर बनाना है और पेपर डिफिकल्ट होना चाहिए, क्या आप नहीं बना सकते? डिफिकल्ट पेपर बनाने में क्या है, ऐसी चीजें डालेंगे जहां पे लोगों का ध्यान ही नहीं जा रहा है। खुद से सोच के देखो, आप कल को, आज नहीं कल, आज अभी तक आपने स्कूल में भी पढ़ाया हो, किसी बच्चे को पढ़ाया हो, या आगे चल के भी कभी पढ़ाने वाला जोन, पेपर डिफिकल्ट बनाने में कोई बड़ी चीज नहीं है, बना सकता है यूपीएससी। 100 ही तो सवाल बनाने हैं उसको, और वो उठा के ले जाता है यहाँ की ये जो टेस्ट सीरीज वगैरह सब उठा के ले जाता है यूपीएससी, और देखता है क्या कौन कौन से सेगमेंट पे ज्यादा सवाल पूछे गए, वही नहीं पूछता है वो। एक बात बताओ, उसको कैसे पता लगता है कि टेस्ट सीरीज में ये सवाल था, मिलता क्यों नहीं है उससे सवाल यहाँ पे? भाई पांच, मान लो किसी ने 50 टेस्ट लिए, किसी भी टेस्ट, कोई भी टेस्ट सीरीज हो, अब उसमें टोटल सवाल कितने हो गए, 5000 हो गए ना। तो 5000 में हमारा वहां पे 40 भी नहीं सही बैठ पा रहा है, 60 सवाल भी हम नहीं वहां पे निकाल पा रहे हैं। इसका मतलब तो उसने चीजें देख रखी है ना, तभी तो उसने कहा कि यहां से सवाल नहीं डालना है। पेपर डिफिकल्ट बनाना बड़ी चीज नहीं है, पेपर सेंसिबल बनाना बहुत बड़ी चीज है। तो वो जो डिफिकल्टी का स्तर है ना, वो उन 15 सवालों पे दिखा देता है। मैं तो ऐसे पूछूंगा ही पूछूंगा जानबूझ। और अच्छा, क्यों वो टेस्ट सीरीज वाला और इन सब चीजों को लेकर क्यों वो इस तरह की मेंटेलिटी रखता है, उसका भी एक कारण आपको पता है। उसको ये लगता है कि देखो दिल्ली एक ऐसा जोन है जहां पे बहुत सारे लोग जाके क्या करते हैं, तैयारी करते हैं, है ना, दिल्ली में जाके लोग प्रिपरेशन करते हैं। तो अगर दिल्ली में तैयारी करने वाला बंदा, बहुत सब रिसोर्सेज है उसके पास, टेस्ट सीरीज है, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स से वो पढ़ रखा है ऑलरेडी, उसको सब पता है, तो गांव देहात में कोई बंदा रहने वाला उससे कैसे फाइट करेगा? सबसे बड़ी चीज है कि नहीं, उसको सबको एक पैरेलल लेवल पर लेकर आना है, एकदम इक्वल लेवल पर, कि वो जो बंदा गांव में बैठा हुआ है ना, वो भी इस चीज को लेकर अच्छे से फाइट कर सके, उसको भी ये समझ में आए कि हाँ मुझे भी कोई दिक्कत नहीं हो रही है चीजों को लेकर, इसलिए वो कुछ चीजें कॉमन सेंस की भी रखता है और साथ में इस तरह के सवाल रखता है। अब देखो, आपको ये जो 12 सवाल है ना, 12 से 15 सवाल, ध्यान से समझ लीजिएगा, बहुत हेल्प होगी आपको। 10 से 12 सवाल ऐसे होंगे जिसमें आपको कुछ भी नहीं पता होगा। और मैं आपको एक चीज और कहता हूं, इसमें से ऐसे सवाल हिस्ट्री में ज्यादा होने की संभावना है।
पुरानी कोई चीज पूछ लिया, प्राचीन भारत में ये किसको कहते थे, चारों ऑप्शन फैक्चुअल है, फैक्ट वाले सवाल जो वन लाइनर सवाल नहीं होते हैं, बताओ। और पूछता है यूपीएससी, लगभग 20 से 22 की रेंज रहती है उसकी इस तरह के सवाल पूछने की, उनसे बचना है। मैं कहता हूं आता है बहुत अच्छी बात है, जैसे बंदरगाह वगैरह बहुत पूछ रहा है प्राचीन काल, आपने पढ़ रखे हैं, रट्टा मार रखा है, वो सवाल दिख गया सीधा मार दो। बट अगर कुछ ऐसा पूछ रहा है प्राचीन भारत की कोई टर्म, टर्म कोई पूछ रहा है कि ये किसको कहा जाता था, पुल्यावाप को लेकर पूछा गया था, ये ये सारी चीजें किसको कही जाती, उस तरह के सवालों को आप सोच के आपको लगता है कि नहीं नहीं मेरे को नहीं बैठ रहा है। देखो यहाँ पे मेरा मानना ये है यूपीएससी Prelims ये नहीं है कितने सही करते हो, कितने कम गलत करते हो, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट। जित एक आप, आप लोग पता क्या करते हो, जब हम एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होते हैं ना, तो हमें ये लगता है कि कोई दिक्कत नहीं है, एक गलत होने से क्या हो जाएगा। हमें लगता है कि जो हमने ये वाला किया है ना रिस्क लेके, यही गलत होगा। ऐसा नहीं है। आप ऑलरेडी मान लो साठ, साठ सवाल कर चुके हैं तो उसमें भी तो आप ऑलरेडी गलत किए होंगे ना। अगर आप 70 सवाल कर चुके हैं तो ऑलरेडी पीछे भी तो गलत हुए होंगे। तो आपको हर सवाल पे सोचना है कि ये गलत नहीं होना चाहिए। अगर आप इस मेंटेलिटी से चल रहे हो कि नहीं चलो एक ही गलत हो, ऐसा नहीं। आप ये सोच के देखो गलत नहीं करना है, चाहे कुछ हो। अगर आप इतना स्पेसिफिक माइंड में बार-बार बोल के चलोगे ना कि गलत नहीं करना है, गलत नहीं करना है, तब भी 15 सवाल 20 सवाल गलत होंगे। अगर आप ये बोल के चलोगे कि गलत नहीं करना है, तब जाकर 15 से 20 सवाल तब भी गलत होने ही होने। बट अगर आपने ये है कि हो रहे हैं, हो रहे हैं, हो रहे हैं, पता भी नहीं चलेगा 40 सवाल 50 सवाल कब गलत हो गए। और इस बार के रिजल्ट में तो ऐसा है, बहुत सारे लोग हैं 15 सही <laughs> 85 गलत, 30 सही 70 गलत, जिन लोगों ने 100 100 अटेम्प्ट भी किया है, 90 में से 20 सही 70 गलत। इस तरह का इस बार का चीजें ज्यादा आपको देखने को मिलेंगी। तो इस चीज का ध्यान रखना, पहले तो उन सवालों को छोड़ना है। दूसरा, अब जैसे वो वाला भी खत्म हो चुका है सेगमेंट, जैसे आप लोग जिन्हों, जो इन्होंने पॉइंट उठाया लेंदी वाला, जीएस का पेपर भी बहुत लेंदी है। पहले क्या होता था, बहुत सारे टॉपर आपको बोलते हैं कि फर्स्ट राउंड लगाइए, उसमें देखिए आपके कितने सही बैठ रहे हैं, फिर आप दूसरा राउंड लगाइए, उसमें देखिए कितना सही बैठ रहे हैं, फिर तीसरा, अरे 3 राउंड अब पेपर में पॉसिबल है क्या? अब नहीं पॉसिबल है। तो मेरी एक सलाह मान के चलिएगा, पहला ही फर्स्ट है, पहला ही लास्ट है। एक चीज आपको और बताता हूं, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है वो इस चीज को समझ रहे होंगे। बताते हैं एक चीज, ध्यान से समझिएगा। मान लो आप कोई 5 नंबर सवाल पे हैं आप, है ना, क्वेश्चन नंबर 5 आप अटेम्प्ट कर रहे हैं एग्जामिनेशन हॉल। सवाल आपको ज्यादा अच्छे से समझ में नहीं आया या जो भी है, बट आपका ना मन जो है वो किसी ऑप्शन पे आया है। आपका मन कह रहा है कि इसका आंसर जो है ना सी होना चाहिए, बट आपने ना उस सवाल पे गोला मार के छोड़ दिया कि इसको मैं बाद में करूं।
उस समय आपका प्रेडिक्शन जो बैठ रहा था ना, उसकी 99% पॉसिबिलिटी है कि वो सही बैठे। कभी भी करके देख लीजिएगा ये चीज। जो हम फर्स्ट प्रेडिक्शन करते हैं ना, वो सवाल सही होता है। जब हम क्या होता है, जब हमने आगे चलकर फिर इसी क्वेश्चन को जब लास्ट में देखा ना, भागम भाग, दो मिनट रह गए, तीन मिनट रह गए, पेपर खत्म होने वाला है, तुरंत आपका सी था, फिर आपके मन में आया नहीं नहीं ए कर देना चाहिए, तो आपने ए कर दिया और घर आके माथा पकड़ के बैठ रहे हैं कि मैंने तो सी टिक किया था। और कई ऐसे सवाल भी होते हैं जो आपने पेपर में तो सही टिक कर रखा होता है, लास्ट में ओएमआर शीट में भर रहे होते हैं तो मन नहीं मानता है कि यार मुझे अपने पे कॉन्फिडेंस नहीं आता है कि मैं सही कर सकता हूं क्या इस सवाल को, सी होगा मुश्किल लग रहा है, ए की तरफ या बी की तरफ या डी की तरफ जाता हूं, गलत करके आते हो आप। तो इससे क्या सीख है? इससे सीख ये है, जब आप पहली बार सवाल को पढ़ रहे हो ना, उसी के साथ चलो, ज्यादा बेहतर है। इससे एक फायदा और भी है, मान लो आपने सवाल पेपर डील करते करते अपने तीस सवाल ऐसे हैं जिन पे आपने गोला कर रखा है कि ये मैं बाद में करूंगा, ये आगे चलकर आपको स्ट्रेस क्रिएट कर देंगे। लास्ट करना ही क्यों है? देखो भाई सोच के चलो, मैंने आपको क्या कहा है, पचासी तो अटेम्प्ट करना ही, लगभग लगभग सारा पेपर अटेम्प्ट करना है आपको, लगभग सारा ही अटेम्प्ट करना है ना, तो फिर क्यों छोड़ने वाला माइंड में कि गोले गोले करते चले जाएं, गोले गोले करते चले जाएं, बाद में जाके और कौन आएगा बाद में करने से ही हेल्प मिल जाएगी क्या किसी से? करना तो खुद ही को है, तो फिर जब खुद ही को करना है तो अभी क्यों ना करके जाया जाए। पहले ही अपना और टाइम इतना सेट करके रखो कि हाँ भाई, जैसे हर किसी की ना अपनी स्ट्रेटेजी होती है कि पहले आधे घंटे में मुझे इतने सवाल करने हैं, दूसरे आधे घंटे में मुझे इतने सवाल कर लेने हैं, तीसरे, तो ये अपना सेटअप ऑलरेडी टेस्ट सीरीज वगैरह के माध्यम से बना लेना। और आप लोग ना अब बेहतर खुद को जानते हैं। अब इस स्तर पर अगर मुझे लगता है सीरियस एस्पिरेंट बैठे हैं तो सब कोई अपने आप को जानता है क्या मेरा तुक्का सही बैठता है कि नहीं बैठता। इस चीज को आप टेस्ट सीरीज से बहुत अच्छे से समझ जाने चाहिए, क्या मेरा तुक्का ठीक बैठता है। अगर तो तुक्का ठीक बैठ रहा है तो वहां पे मारना, अगर नहीं बैठ रहा तो कम से कम क्वेश्चन में तुक्का मारना, क्योंकि ये बिल्कुल सही बात है, अगर तुक्का यहां सही नहीं बैठ रहा है ना, तुक्का वहां पे भी सही नहीं बैठे, ठीक है। तो ऑलरेडी कम से कम कोशिश करना जो तुक्के के बेस पर हो, है ना। अब जो मैं कह रहा हूं कि पंद्रह सवाल जो छोड़ने, उसमें ऐसे सवाल जिसमें चारों में से कुछ नहीं पता है, और फिर उसके बाद ऐसे सवालों पे आना है जिसमें आपको तीन ऑप्शन में से आपको ये लगता है कि हाँ एक कम से कम आप एलिमिनेट कर सकते हो, उनको जरूर अटेम्प्ट कर लेना है, है ना। अगर आपको लगे कि नहीं एक मुझे मैं एलिमिनेट कर सकता हूं, तीन में रिस्क ले सकता हूं, तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं। और अगर दो पे हो फिर तो बिल्कुल मत छोड़ो। अगर लगता है कि दो एलिमिनेट और दो में मुझे चूज करना है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, कोई बात नहीं, आप प्रोबेबिलिटी से भी चलेंगे तब भी ये लगता है कि अगर आप चार क्वेश्चन डील करते हो ना तो एक सही करते हो उसमें।
तो ये इस तरीके से आपको पेपर को छोड़ना है। और अटेम्प्ट मेरा अगर आप मानोगे, अगर आपको यूपीएससी Prelims क्वालिफाई करना है, 85 से 87 क्वेश्चन से कम करके मत आइएगा, वरना आप ऑलरेडी गेम से बाहर हो। ठीक है, इतना तो आपको करना होगा, लगभग लगभग 15 क्वेश्चन आप छोड़ सकते हो। दूसरा मैं आपको एक चीज और कह रहा हूं, आप 25 क्वेश्चन गलत भी कर सकते हो। अब मुझे बताओ, देखो यूपीएससी कितना थोड़ा सा आसान है इस मामले में, 15 आपने छोड़ दिए, लगभग 20 से 25 क्वेश्चन आप गलत भी कर सकते हो। तो मतलब आप अगर 60 क्वेश्चन सही करते हो तब भी आपका यूपीएससी Prelims इजीली क्वालिफाई है। भाई 15 तो आपने छोड़, अब और कितना नहीं आता पेपर आपको, 15 आपने छोड़ दिए, 25 गलत कर दो, इतनी छूट भी दे रहे हैं। अब इतना तो सही है ना, ये 15 छोड़ दिए और 25 गलत कर दिए, तब तो बचे क्या गेम, 60 क्वेश्चन की गेम बची। अब यहाँ से कम नहीं जाना चाहिए, अगर यहाँ से कम गया तो फिर दिक्कत है। 40 क्वेश्चन दे दिए आपको, बट 40 के 40 गलत नहीं करने, 15 उसमें से छोड़ने। छोड़ने की तो क्या ही कला है, जो नहीं आ रहा छोड़ दो, छोड़ने के लिए कौन सी बड़ी चीज करनी है, जो नहीं आ रहा उसको छोड़ दो। बट 25 क्वेश्चन जो है आप गलत भी कर सकते हो, तो इतना बड़ा आपके पास एक डिस्काउंट है, एक छूट है, आप उसको यूज कर सकते हो। बाकी सवालों में आपको एक्यूरेसी लानी हो, ठीक है। वो आपका अगर आप देखेंगे, जैसे मैंने आपको कहा कि चार सब, पेपर सब्जेक्ट आप अच्छे से कर लेते हो, इवन साइंस टेक में भी आप बिल्कुल बच्चे थोड़ी होंगे, दो चार पांच सवाल तो वहां पे भी निकालेंगे। करंट अफेयर ऐसा थोड़ी है कि बिल्कुल छोड़ देंगे, हम लोग तो पूरा to the point current affair यहाँ पढ़ने वाले हैं 15 क्लास, तो करंट अफेयर उसमें से भी कुछ सवाल फंसेंगे। तो ऐसा नहीं है कि पूरी तरह बस चार सब्जेक्ट ही हो जाएगा, वो अगर कम भी करते हो तब भी आपके बैक ऑफ द माइंड रहेंगे। और कुछ चीजें तो ऐसी होंगी बच्चों की तरह आपको आ जाएंगी। जैसे यूपीएससी ने एक सवाल पूछा, प्लानिंग कमीशन की जगह किसको एस्टेब्लिश किया गया है, नीति आयोग, ये सवाल। प्राइवेसी वाला 3 बार सवाल पूछ चुका है, सेम टू सेम सवाल घुमा घुमा के। एक बार पूछा अनुच्छेद 21 में है, किस अनुच्छेद में पाया जा रहा है, एक बार पूछा स्वतंत्रता में है, समानता में है, किसमें, यही सवाल पूछ रहा है बार बार। तो कुछ कुछ चीजें तो हलवे आपको ऐसे ही मिल जाते हैं। अब देखो एक चीज और ध्यान रखनी, कई लोग ना जो यूपीएससी बिल्कुल एकदम कहता है ना कि लो हैंगिंग फ्रूट्स देता है, ये तो ऐसे ले लो मजाक मैं दे रहा हूं आपको दान, कई लोग उसमें भी दिमाग लगाने लगते हैं। ये मत करना, क्योंकि अगर मान लो मान लो 10 सवाल ऐसे हैं जो लो हैंगिंग फ्रूट हैं, जो सबको ही सही होंगे, तो आप अगर उनको गलत कर दिए तब भी आपकी कंपटीशन से बाहर होने की संभावना है। वो तो कैच कर लेना है, वो नहीं छोड़ना है, वो तो हर हाल में सही होना ही चाहिए। इस तरह के सवाल जो एकदम वहां पे भी दिमाग लगाने लगोगे, यार अगर इतना ही इजी सवाल होता तो Prelims में थोड़ी ना आता, फिर ये दिमाग चलने लगता है, तो वो नहीं करना है। आप लोग हेडिंग डालेंगे संविधान का निर्माण।
संविधान को लेकर आप क्या समझते हैं भाई, क्या होता है संविधान? फैक्ट टू फैक्ट हम लोग बिल्कुल Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीजें नहीं भी लिखते चलें, कुछ बच्चे जीएस वाले भी बैठे हैं तो अपने संयम बना के रखना है भाई, ठीक है। तो चीजों को हम लोग कोशिश करेंगे कि 40 क्लास में कुछ भी इससे बाहर ना रहे, मैक्सिमम चीजें इसमें से फंस जाएं, ठीक है। संविधान क्या होता है भाई और संविधानवाद क्या होता है और संविधान की प्रमुख विशेषता क्या होती है, ये सवाल पूछा गया है ना। संविधानवाद दो बार पूछा, संविधान की विशेषता पूछी, ये भी सवाल 2023 में पूछा, संविधान की प्रमुख विशेषता क्या है। या एक बार पूछा सवाल संवैधानिक सरकार क्या है, ये भी अभी आया। तो मतलब एक सेगमेंट है जिसपे यूपीएससी को एक हिसाब से सोच लो कि अटैच्ड हो गया है वो, इसी सवाल को बार बार पूछना। क्या है, एक दस्तावेज है, कानून भी है क्या संविधान, है ना, संविधान एक कानून भी है। तो एक कानून जो है जिससे हम दस्तावेज के तौर पर भी रखते हैं और जिसके माध्यम से किसी देश की सरकार चलाई जाती है, पहली चीज तो ये। दूसरा, अगर मैं ये कहूं कि संवैधानिक सरकार क्या है तो उसको क्या बोलेंगे, या कहूं संविधानवाद तो क्या कहेंगे, एक लोकतंत्र में सरकार की शक्तियों की क्या सीमा होगी, ये वर्ड याद रखिएगा, लिमिटेशन, उसको बोलेंगे संविधान, संविधानवाद। यहीं पे तीनों सवालों का आंसर आ गया है। संवैधानिक सरकार, एक बार ऑप्शन में क्या है, सीमित सरकार, लिमिटेड गवर्नमेंट। सीमित मतलब उसकी शक्तियों की रेखा है, वो उस बाउंड्री, बाउंड्री को क्रॉस नहीं कर सकती है, उसी बाउंड्री में रहेगी। संविधान की मुख्य विशेषता क्या है, सरकार की शक्तियों को सीमित करता है। सभी सवालों के जवाब आपके सामने है ना। तो सबसे पहले आप लोग लिखेंगे, देखो एक लाइन लिखो, किसी भी स्वतंत्र राष्ट्र की शासन व्यवस्था को, किसी भी स्वतंत्र राष्ट्र की शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए, सुचारू रूप से चलाने के लिए दिशा निर्देशों की आवश्यकता होती है। सुचारू रूप से चलाने के लिए दिशा निर्देशों की आवश्यकता होती है और इन दिशा निर्देशों का स्रोत, और इन दिशा निर्देशों का स्रोत उस देश का संविधान होता है। इन दिशा निर्देशों का स्रोत उस देश का संविधान होता है।
एक लोकतंत्र में, देखो, एक लोकतंत्र में सरकार की शक्तियों की क्या सीमा होगी? एक लोकतंत्र में सरकार की शक्तियों की क्या सीमा होगी, उसे संविधानवाद कहा जाता है, उसे संविधानवाद कहा जाता है। इस प्रकार, इस प्रकार संविधान की मुख्य विशेषता, इस प्रकार संविधान की मुख्य विशेषता सरकार की शक्तियों, इस प्रकार संविधान की मुख्य विशेषता सरकार की शक्तियों की सीमा तय करना है, सरकार की शक्तियों की सीमा तय करना है। अर्थात, अर्थात संवैधानिक सरकार से आशय है सीमित सरकार, संवैधानिक सरकार से आशय है सीमित सरकार। छोटी सी हेडलाइन डालेंगे, संविधान सभा की मांग भारत में, संविधान सभा की मांग, फैक्चुअल एकदम लिखते चलेंगे और वही फैक्ट जो पूछे जाने की संभावना है, हर चीज नहीं लिखेंगे, हमारे पास लिमिटेड टाइम है और हम लोग स्पेसिफिक चीजें करेंगे। लिखो 1980 पॉइंट के फॉर्म में लिखना, पहला पॉइंट 1985 में, 1985 में, एक सॉरी सॉरी आप लिखिए 1895 में, 1895 में बाल गंगाधर तिलक, 1895 में बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में, बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में तैयार किए गए स्वराज्य विधेयक में, तैयार किए गए स्वराज्य विधेयक में भारत के लिए संविधान बनाने हेतु, भारत के लिए संविधान बनाने हेतु एक संविधान सभा, एक संविधान सभा को गठित करने की मांग की गई थी। एक संविधान सभा को गठित करने की मांग की गई थी। देखो भाई, जितनी थोड़ी सी जय जो नए बच्चे हैं, देखो जीएस वाले कुछ बच्चे हैं जो हमसे पढ़े तो उनकी स्पीड तो बेटर है, तो हम पहले ही दिन से रखते हैं। जो नए बच्चे थोड़ा सा आप स्पीड ज्यादा रखोगे ना तो उससे हम ज्यादा चीजें कर पाएंगे, है ना। तो इस चीज का ध्यान रखना है, थोड़ा सा तेज ही लिखना है। तो इसको सवाल ना अभी तक आया नहीं है, तो इसको तिलक वाला जो है उसको अंडरलाइन कर लो। अगर पूछ ले यूपीएससी कि स्वराज्य विधेयक लाया गया था, कौन लेकर आया था उसको। दूसरा पॉइंट लिखेंगे इसमें, 1922 में, 1922 में महात्मा गांधी ने, 1922 में महात्मा गांधी ने कहा था कि, कहा था कि भारतीय संविधान, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। अगला पॉइंट, 1924 में, 1924 में, 1924 में संविधान सभा का विचार, संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम, सर्वप्रथम स्वराज पार्टी द्वारा दिया गया था। संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम स्वराज पार्टी द्वारा दिया गया था। फिर देखो वर्ष 1934 में, अगला पॉइंट, वर्ष 1934 में संविधान सभा के गठन का विचार, संविधान सभा के गठन का विचार एम एन रॉय द्वारा रखा गया था। संविधान सभा के गठन का विचार एम एन रॉय द्वारा रखा गया था। अगला पॉइंट, 1935 में, 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा, 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा पहली बार, पहली बार संविधान सभा के, पहली बार संविधान सभा के गठन की मांग की गई। संविधान सभा के गठन की मांग की गई। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, 1935 में कांग्रेस पहली बार मांग उठाई है ये, है ना, गठन की मांग की गई। फिर लिखेंगे 1938 में, 1938, 1938 में कांग्रेस अधिवेशन में, 1938 में कांग्रेस अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित किया गया, एक प्रस्ताव पारित किया गया और यह कहा गया, और यह कहा गया कि संविधान निर्माण का, संविधान निर्माण का एकमात्र तरीका, एकमात्र तरीका संविधान सभा है। नीचे ना एक इन्वर्टेड कॉमा करके गांधी का स्टेटमेंट लिख लो, अगर यूपीएससी पूछ ले स्टेटमेंट किसने कहा था, नीचे लिखो इसी कांग्रेस अधिवेशन में, इसी कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था, इसी कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि हम एक ऐसी, कि हम एक ऐसी संविधान सभा चाहते हैं, हम एक ऐसी संविधान सभा चाहते हैं जो भारतीय मस्तिष्क का, जो भारतीय मस्तिष्क का वास्तविक दर्पण हो। हम एक ऐसी संविधान सभा चाहते हैं जो भारतीय मस्तिष्क का वास्तविक दर्पण हो। अगला पॉइंट, 1940 में, 1940 में ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने सैद्धांतिक रूप से, सैद्धांतिक रूप से इस मांग को स्वीकार, इस मांग को स्वीकार जिसे अगस्त प्रस्ताव कहा गया, जिसे अगस्त प्रस्ताव कहा गया। लास्ट पॉइंट लिखे, 1942 में, 1942 में, 1942 में क्रिप्स योजना, क्रिप्स योजना के तहत, क्रिप्स योजना के तहत ब्रिटिश सरकार ने यह घोषणा की, क्रिप्स योजना के तहत ब्रिटिश सरकार ने यह घोषणा की कि भारत में एक, भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन, भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन किया जाएगा।
आपको पता है क्रिप्स योजना को अस्वीकार कर दिया था कांग्रेस और लीग दोनों ने, क्योंकि ये स्वतंत्रता की तो बात ही नहीं करती थी, है ना। तो ये एक सेगमेंट है जिसके माध्यम से आप लोगों को कुछ कुछ पॉइंट, देखो अब हो सकता है ये सीक्वेंस में पूछ ले कौन सी चीज कब हुई थी, चारों पॉइंट दे दे और बोले इसका क्रम लगा के दीजिए आप, तो आप इसको रट्टा मार लेना। कुछ कुछ फैक्ट इसलिए लिखवा देना है। देखो अभी क्या है, जैसे मान लो, वैसे तो एक चीज आपको बताता हूँ, देखो पूरा ओरल रिवीजन भी हम कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बट प्रॉब्लम पता है कहाँ पे है, आज तो याद रहेगा, अभी क्या चल रहा है, जनवरी चल रहा है ना अभी, और जनवरी के बाद एग्जाम कब देना है आपको, 26 मई को, क्योंकि 13 क्लास में पॉलिटी तो खत्म हो जाएगी, कितना याद रखोगे दिमाग। अगर एक सेगमेंट रहेगा आपके पास, कुछ कुछ फैक्ट, हम हर चीज नहीं लिखवाएंगे, ऑब्वियसली 13 क्लास है तो मुझे सारा पॉलिटी आप लोगों को करवाना है, बट वो चीजें जो भूल सकती हैं वो आपके पास रहनी चाहिए। फैक्चुअल एकदम सिस्टमेटिक जोन में लगभग 30 40 50 पेज का एक नोट्स हो जिसको आप एक दिन पहले रिवाइज कर सकते है ना, एकदम फैक्ट जो है आपके पास हो, फटाफट फटाफट देखें, इवन पेपर से पहले भी वहां जा रहे हैं तो आप जल्दी जल्दी उसको देख लें, आपको लगे ठीक। और जब आप विजुअल चीजें आपके दिमाग में रहती है ना, ओरल नहीं रहता है लंबे समय तक, विजुअल रहेगा तो आपको पता है आपने कहां पर हाईलाइट कर रखा है। आप हाईलाइटर भी तो कई कई तरह के यूज करते हैं कि ये वाला तो ज्यादा ही इंपॉर्टेंट, तो वहां से वो हाईलाइटर आपके दिमाग में काम करेगा वहां पे कि हाँ वहां पे मैंने रेड वाला कर रखा है, वही चीज पूछ रहा है, है ना। तो इसलिए थोड़ी सी कुछ कुछ चीजें आपको लिखवा रहे हैं। फिर जल्दी से लिखेंगे संविधान सभा का गठन कौन से मिशन के आधार पे हुआ था भाई? हाँ, पहला पॉइंट लिखेंगे आप लोग, कैबिनेट मिशन योजना, कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर नवंबर 1946 में, 1946, नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ। नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ, जिसमें, जिसमें सीटों का बंटवारा, जिसमें सीटों का बंटवारा जनसंख्या के आधार पर किया गया था, जिसमें सीटों का बंटवारा जनसंख्या के आधार पर किया गया था। दूसरा पॉइंट, संविधान सभा का गठन, संविधान सभा का गठन अंशतः, लिखो, संविधान सभा का गठन अंशतः निर्वाचित, अंशतः निर्वाचित और ब्रैकेट में लिख लेना ब्रिटिश प्रांतों द्वारा, ब्रिटिश प्रांतों द्वारा वहां से निर्वाचित हुए थे, तथा, तथा अंशतः नामित, अंशतः नामित और उसके ब्रैकेट में लिख लेना रियासतों के प्रमुखों द्वारा, अंशतः नामित, और ब्रैकेट में लिख लेना रियासतों के प्रमुखों द्वारा किया गया था। अगला पॉइंट, संविधान सभा की सीटें, संविधान सभा की सीटें तीन समुदायों में विभाजित की गई थी। जो नए बच्चे हैं, जीएस वाले नहीं है, वो बताएँगे भाई कौन कौन से तीन समुदाय थे भाई।
मुस्लिम सिख सब।
हाँ, मुस्लिम, सिख और सामान्य। जल्दी से लिख लेंगे भाई, यहाँ पे हिंदू अगर डाल दे तो गड़बड़ हो जाएगी भाई, याद रखेंगे आप लोग, है ना, जनरल में। तो जल्दी से लिखेंगे, तीन समुदायों में विभाजित की गई थी, मुस्लिम, सिख तथा सामान्य। फिर लिखेंगे महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। अगला और लास्ट पॉइंट, देशी रियासतों को, देशी रियासतों को आवंटित, देशी रियासतों को आवंटित 93 सीटें नहीं भर पाई, 93 सीटें नहीं भर पाई क्योंकि, क्योंकि उन्होंने संविधान सभा से, क्योंकि उन्होंने संविधान सभा से अलग रहने का फैसला किया, क्योंकि उन्होंने संविधान सभा से अलग रहने का फैसला किया। फिर लिखो अगला पॉइंट, इसी में लिखो संविधान सभा के सदस्यों की, संविधान सभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या, अधिकतम संख्या कैबिनेट मिशन द्वारा निर्धारित की गई थी। अधिकतम संख्या कैबिनेट मिशन द्वारा निर्धारित की गई थी। इस मिशन के तहत, इसी पॉइंट में लिखना, इस मिशन के तहत प्रस्ताव था, इस मिशन के तहत प्रस्ताव था कि प्रत्येक 10 लाख जनसंख्या पर, कि प्रत्येक 10 लाख जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि होना चाहिए, प्रत्येक 10 लाख जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि होना चाहिए।
जल्दी से नीचे शॉर्ट में लिख लो, टोटल सदस्य कितने थे? 389, जल्दी से लिख लें 389 टोटल, जिसमें लिखो प्रांतों से 296, प्रांतों से 296 और देशी रियासतों से 93। फिर से बोल दे रहे हैं 389 टोटल थे, प्रांतों से 296 और देशी रियासतों से 93। लिखो एक लास्ट पॉइंट, जुलाई 1946 में 1946 में प्रांतीय चुनाव हुए, प्रांतीय चुनाव हुए जिसमें कांग्रेस को 208 स्थान प्राप्त हुए, जिसमें कांग्रेस को 208 स्थान प्राप्त हुए, कॉमा मुस्लिम लीग, शॉर्ट में लिख लिया करो ऐसी चीजें, एमएल, मुस्लिम लीग को, मुस्लिम लीग को 73 स्थान प्राप्त हुए, कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को 73 तथा, तथा पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी, पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी कॉमा बंगाल की कृषक प्रजा पार्टी, अंडरलाइन कर लेना भाई दोनों को, बंगाल की कृषक प्रजा पार्टी, दोनों ने एक एक स्थान या एक एक सीट हासिल की, दोनों ने एक एक सीट हासिल की। कोई बता सकता है संविधान सभा में स्वतंत्र सदस्य कितने थे निर्दलीय? लिख लो नीचे ब्रैकेट में कहीं लागे लिखो निर्दलीय 8, अगर सीधा ही स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछ ले, कई बार ऐसी चीजें भी पूछ लेता है। पहली बैठक कब हुई भाई? लिख लो, लिख लो, पहली बैठक 9 दिसंबर 1946, 9 दिसंबर 1946। अच्छा, इसमें आई थी मुस्लिम लीग के नहीं? पहली में बहिष्कार, एमएल ने बहिष्कार, ब्रैकेट में लिख लो मुस्लिम लीग ने बहिष्कार। फिर लिखो अस्थायी अध्यक्ष कौन था भाई?
सच्चिदानंद सिन्हा।
हाँ वाह क्या बात है, लिखो तो अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा।
फिर कब चुने गए स्थायी, तो लिखो नीचे 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष, 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष और एच सी मुखर्जी, एच सी मुखर्जी तथा कृष्णामाचारी, एच सी मुखर्जी तथा कृष्णामाचारी को उपाध्यक्ष बनाया गया। उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू लाए थे। अगला पॉइंट लिख लो, शॉर्ट शॉर्ट में लिखते चलो। जेएल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को, जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था भाई इसको? डेट बताओ, डेट जल्दी से। हाँ हाँ, तो इसमें देखो, इसे इसे 22 जनवरी 1947 को, 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा ने स्वीकार कर लिया। बहुत बढ़िया भाई, वेरी गुड। एक लाइन इसी में लिख लो, प्रस्तावना, शॉर्ट में लिखो, प्रस्तावना इसी उद्देश्य प्रस्ताव का संशोधित रूप है। प्रस्तावना इसी उद्देश्य प्रस्ताव का संशोधित रूप है। नीचे लिखो, 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना को स्वीकृति मिली। 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना को स्वीकृति मिली। यह योजना, यह योजना भारत के विभाजन हेतु थी। यह योजना भारत के विभाजन हेतु थी। फिर नीचे लिखेंगे, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 ने संविधान सभा में दो बदलाव किए।
संविधान सभा में दो बदलाव किए। पहला, संविधान सभा एक संप्रभु संस्था बन गई। पहला पॉइंट, संविधान सभा एक संप्रभु संस्था बन गई जो जो स्वेच्छा से स्वेच्छा से किसी भी संविधान का निर्माण, शॉर्ट में लिख लो, जो स्वेच्छा से किसी भी संविधान का निर्माण करने में सक्षम, एक संप्रभु संस्था बन गई जो स्वेच्छा से किसी भी संविधान का निर्माण। दूसरा, संविधान सभा को संविधान सभा को दो प्रकार के कार्य सौंपे गए। संविधान सभा को दो प्रकार के कार्य सौंपे गए। इसी के आगे डैश देके लिख लेना सब पॉइंट में। पहला, आम कानूनों का निर्माण, शॉर्ट में आम कानूनों का निर्माण, ब्रैकेट में लिख लो अंतरिम संसद के रूप में कार्य। बेसिक बेसिक चीजें हैं, उलझा सकता है तो याद से लिख लो। आम कानून का निर्माण, इसका मतलब अंतरिम संसद, इंटरिम पार्लियामेंट के तौर पर भी काम करेगी, अंतरिम संसद के रूप में कार्य। इसके सामने लिख लो कौन थे भाई अध्यक्ष उस समय, मतलब इसका जब आम कानूनों के लिए काम करते थे, जीवी मावलंकर, लिखो वहीं लिख लो ब्रैकेट में, जीवी मावलंकर अध्यक्ष। दूसरा पॉइंट, इसी में जो दो पॉइंट लिख रहे हैं, दूसरा पॉइंट लिखो, स्वतंत्र भारत हेतु, स्वतंत्र भारत हेतु संविधान निर्माण, स्वतंत्र भारत हेतु संविधान निर्माण, और अध्यक्ष आपको पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्रध्वज कब अपनाया गया था भाई? 26 जनवरी को, लिख लो 22 जुलाई उन्नीस को राष्ट्रध्वज को अपनाया। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, 1947 को राष्ट्रध्वज को अपनाया। फिर लिखो 24 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत तथा राष्ट्रीय गान को अपनाया। 24 जनवरी जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत तथा राष्ट्रीय गान को अपनाया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति कब बने भाई? लिख लो फिर, 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति बने।
अंतिम बैठक, हाँ सेम डेट में लिख लो, अंतिम संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। संविधान सभा ने अंतरिम संसद के रूप में कब तक कार्य किया था भाई? मई उन्नीस सौ बावन तक, लिख लो नीचे, मई उन्नीस सौ बावन तक अंतरिम संसद के रूप में कार्य। कुछ समितियां लिख लो अध्यक्ष जल्दी जल्दी। नेहरू की पहले लिखो, नेहरू की, जवाहरलाल नेहरू पहला, किसके किसके अध्यक्ष थे? पहला संघ शक्ति समिति, संघ शक्ति समिति कॉमा संघ संविधान समिति, संघ शक्ति समिति कॉमा संघ संविधान समिति कॉमा राज्य समिति। राज्य ये राज्यों से समझौता करने वाली समिति भी बोलते हैं इसको, राज्य समिति। किसके अध्यक्ष थे? नेहरू। फिर लिखो राजेंद्र प्रसाद का, नीचे लिखो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनका लिखो प्रक्रिया नियम समिति, प्रक्रिया नियम समिति। फिर एक और संचालन समिति, प्रक्रिया नियम समिति और संचालन समिति। फिर नीचे लिखेंगे सरदार पटेल, सरदार पटेल, इसमें लिखो प्रांतीय संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति कॉमा मूल अधिकारों, मूल अधिकारों कॉमा अल्पसंख्यकों, अल्पसंख्यकों कॉमा जनजातियों, जनजातियों और, और बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए, बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए परामर्शी समिति, बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए परामर्शी समिति। इसमें से कुछ भी आए तो डॉक्टर पटेल, सरदार पटेल आप याद रखेंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति तो पता ही है आपको, तो लिखने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर कौन है भाई प्रारूप समिति के? अंबेडकर, ठीक है।
कितने सदस्य थे प्रारूप समिति में? सात। वेरी गुड। कब अपनाया संविधान भाई? इस बार पूछा भी गया है संविधान दिवस, इस बार पूछा है ना प्री में। कॉमन सेंस था भाई वो सवाल, अगर आप लोगों को पता हो, ये पूछा था यूपीएससी ने एक स्टेटमेंट में कि संविधान जो है, संविधान 26 नवंबर जो है वो हम लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, तो ये तो बिल्कुल दिक्कत है, कोई इशू नहीं। बट दूसरा स्टेटमेंट इसमें ये पूछा गया था कि इसी दिन जो है संविधान का जो है मसौदा तैयार किया गया था। तो आप सोच के देखो, जब हम संविधान को अपना रहे हैं उसी दिन पे आप मसौदा कैसे तैयार कर सकते हो, ड्राफ्ट कैसे प्रिपेयर कर सकते हो? तो हो, हो गया ना कॉमन सेंस, अगर मान लो किसी को ना भी पता हो, बट ये तो पता होना चाहिए 26 नवंबर, क्योंकि आप जब भी प्रस्तावना पढ़ते हो उसमें वही लिखा होता है, 26 नवंबर को हमने अधिकृत अधिकृत किया है ना, आत्मार्पित किया, ये सब आप लोग पढ़ते हो उसमें। फिर दूसरा क्या कुछ था इसमें भाई जब बना था ये, नीचे लिख लो, एक उद्देशिका, एक उद्देशिका, 395 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां। ये फैक्ट फैक्ट वाला जल्दी से निपटा देते हैं, फिर कॉन्सेप्ट में आएंगे। उद्देशिका, 395 अनुच्छेद तथा 8 अनुसूचियां। अच्छा, प्रस्तावना कब लागू की गई भाई? पहले के बाद में, है ना? तो पूरा संविधान लागू होने के बाद प्रस्तावना को लागू किया गया था, ये भी आप लोग याद रखेंगे। क्या पूरा संविधान लागू हो चुका था 26 नवंबर को? कुछ कुछ प्रावधान लागू हुए थे, ठीक ठीक, याद रखेंगे आप लोग, कुछ कुछ चीजें जो हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। 26 जनवरी को ही क्यों भाई गणतंत्र दिवस के रूप में अपनाते हैं, मनाते हैं, या फिर संविधान को क्यों लागू किया 26 को ही?
क्योंकि इसी दिन पूर्व स्वाधीनता दिवस पालन किया गया था।
हम्म, कब?
छब्बीस जनवरी नाइनटीन थर्टीन।
थर्टीन, तीस ना, 1930 बोल रहा हूँ, अच्छा 30 को, ठीक है भाई, याद रखेंगे इस चीज को लेकर, है ना।
नाइनटीन थर्टीन।
फिर देखिए आप लोग एक दो चीजें, एक दो तीन फैक्ट और लिख लो। संविधान सभा का चिन्ह देखो नीचे, संविधान सभा का चिन्ह हाथी था, संविधान सभा का चिन्ह हाथी था। दूसरा, sir V N Rao, V N Rao भी कहते हैं कई बार, सर वी एन राव संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। वी एन राव संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। अगला point, H V R Iyengar, H V R Iyengar संविधान सभा के सचिव थे। एच वी आर अयंगर संविधान सभा के सचिव थे। फिर लिखो S N Mukherjee, एस एन मुखर्जी संविधान सभा के, संविधान सभा के मुख्य प्रारूपकार थे, ड्राफ्टमैन, संविधान सभा के मुख्य प्रारूपकार थे। फिर लिखो नंदलाल बोस, नंदलाल बोस तथा बी आर सिन्हा द्वारा, नंदलाल बोस तथा बी आर सिन्हा द्वारा संविधान के मूल संस्करण का, संविधान के मूल संस्करण का सजावट का कार्य किया गया। मतलब जो ब्यूटी बनाना था देखने में अच्छा लगे वो सब काम इसने किया, इन दोनों ने, नंदलाल बोस तथा बी आर सिन्हा। फिर एक लास्ट और लिख लो, आजकल बहुत ज्यादा चल रहा है हिंदी हिंदी, तो वो भी लिख लो। ट्रांसलेट पहली बार किसने किया था संविधान को? पहला लिखो इसमें वसंत कृष्ण वैद्य, वसंत कृष्ण वैद्य ने मूल संविधान का हिंदी सुलेखन किया, मूल संविधान का हिंदी सुलेखन किया। मिनी संविधान किसको बोलते हैं भाई? बयालीसवें संविधान संशोधन। संविधान की प्रमुख विशेषताएं बताएंगे जल्दी से आप लोग। हम्म, कौन कौन सी विशेषताएं भाई संविधान की? हम्म, हाँ हाँ, कोई भी बोल सकता है। अच्छा, सीमित सरकार करना पहला आपने, वही ठीक है, या फिर इसको हम बोल सकते हैं संविधानवाद, ठीक है। और लिखित संविधान है, सबसे बड़ा संविधान है, ठीक है। कठोर और लचीले का क्या मतलब है? कुछ प्रावधान हैं जो फ्लेक्सिबल है, आप कर सकते हो, कुछ ये हैं जो कठोर है, जिसको करने के लिए थोड़ा सा राज्यों की भी जरूरत पड़ती है, विशेष बहुमत भी चाहिए। और
कुछ चीजें कभी बदल नहीं सकती।
मूल संरचना आप कह रहे हो, ठीक है।
कानून
और, और संविधान का क्या है अभी?
मौलिक अधिकार और डीपीएसपी और ये सब नहीं लिखोगे, मौलिक कर्तव्य, तो ये सब भी तो विशेषताएं हैं। फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी और फंडामेंटल ड्यूटीज, स्वतंत्र न्यायपालिका, ये इस बार मेंस में पूछा गया भाई। ठीक, अच्छी बात है,
एकात्मकता की और शासन की व्यवस्था।
वाह भी वाह। <laughs> एकात्मकता के साथ एकात्मकता प्लस संघवाद। क्या संघवाद किसको बोलते हैं भाई? संघवाद किसको बोलते हैं?
संवाद में दो सरकार शक्तियों का विभाजन, लेकिन संविधान संविधान की सर्वोच्चता, संविधान की कठोरता,
हम्म। नहीं, संवाद, संघवाद बोलते किसको?
इस प्रकार की विशेषताएँ संवाद की होती है,
डिफाइन कैसे करोगे? संघवाद डिफाइन कैसे करोगे वो पूछ रहा हूं।
जिसमें केंद्र को प्रमुख माना जाता है।
शक्तियों को विभाजन स्पष्ट विभाजन।
हम्म, जब सरकार की शक्तियां दो या दो से अधिक स्तर पर विभाजित हों तो उसको क्या बोलेंगे? संघवाद। ठीक है, थोड़ा सा डेफिनेशन पे भी काम करना है। जब आप एक एक लाइन पे ऐसे वर्क कर लेते हो ना, तो फिर वहां पे आपको किताबी डेफिनेशंस की भी जरूरत नहीं पड़ती। हाँ भाई सही बता रहे हो, ऑनलाइन भी काफी सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं, गुड। आप स्रोत, स्रोत, स्रोत लिखो, आप कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीजें ली गई। कुछ कुछ लिखाऊंगा, सारा तो आप लोगों को पता है, कुछ चीजें आपके पास हैं, बट जो मुझे लगता है पूछी जा सकती हैं उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले भारत शासन अधिनियम 1935। भारत शासन अधिनियम 1935 क्या है? सबसे पहले राज्यपाल का कार्यालय है ना, राज्यपाल का कार्यालय। दूसरा संघीय तंत्र, राज्यपाल का कार्यालय, दूसरा संघीय तंत्र, तीसरा लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग, कॉमा प्रशासनिक विवरण, प्रशासनिक विवरण। फिर लिखेंगे दूसरा ब्रिटेन, ब्रिटेन से क्या है, इसमें लिखो संसदीय शासन पद्धति, संसदीय शासन पद्धति, कॉमा विधि का शासन, विधि का शासन, कॉमा एकल नागरिकता, एकल नागरिकता। फिर लिखेंगे मंत्रिमंडलीय प्रणाली, कैबिनेट सिस्टम, मंत्रिमंडलीय प्रणाली। फिर इसमें लिखेंगे संसदीय विशेषाधिकार, संसदीय विशेषाधिकार। फिर लिखेंगे द्विसदनीय प्रणाली, द्विसदनीय प्रणाली और रिट जारी करने का अधिकार, रिट जारी करने का अधिकार। यूएसए, अमेरिका, अमेरिका के बारे में लिख लो जल्दी से, है ना, लिख लो। इसमें लिखो मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट, स्वतंत्र न्यायपालिका, फंडामेंटल राइट, स्वतंत्र न्यायपालिका, राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति पर महाभियोग, न्यायिक समीक्षा, अमित, न्यायिक समीक्षा, उपराष्ट्रपति का पद। अच्छा भाई, संविधान की सर्वोच्चता कहां से लिया गया है?
संयुक्त राज्य अमेरिका।
लिख लो, संविधान की सर्वोच्चता। राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया,
संयुक्त राज्य
आयरलैंड लिखो नीचे, नीचे आयरलैंड लिखो अलग से, आयरलैंड का लिखो नीचे। पहला डीपीएसपी, कंफ्यूजन है कुछ सिंपी, नीचे लिखो आयरलैंड का। यूएसए वाला लास्ट था संविधान की सर्वोच्चता, उसके बाद आयरलैंड का लिखना है। डीपीएसपी लिखो इसमें और साथ में लिखो राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया, अंडरलाइन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया। अच्छा, राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन जो होता है वो कहां से लिया गया है? कहां से फिर लिखो भाई आयरलैंड। राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन, नहीं तो ऐसे बोला था <laughs> राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन अच्छा, राज्यसभा के जो सदस्य हम चुनते हैं उसके चुनाव की प्रक्रिया कहां से ली गई? लगाओ दिमाग। है, कौन बोल रहा था? हाँ, तो लिखो नीचे दक्षिण अफ्रीका, उसमें लिखो क्या क्या है। संविधान में संशोधन की प्रक्रिया, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया, कॉमा राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया, राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया। समवर्ती सूची भाई ऑस्ट्रेलिया से। अच्छा, संविधान के जो प्रस्तावना की भाषा है वो कहां से ली गई?
ऑस्ट्रेलिया से और स्ट्रक्चर वहाँ से कनाडा से।
देखो आप नीचे, अच्छी बात है, ऑस्ट्रेलिया का लिखो नीचे। संविधान के प्रस्तावना की भाषा, संविधान के प्रस्तावना की भाषा, कॉमा समवर्ती सूची, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता और संयुक्त बैठक, ये भी याद रखिएगा भाई, संयुक्त बैठक। अच्छा, जो सुप्रीम कोर्ट का परामर्श वाला क्षेत्राधिकार है जो राष्ट्रपति से पूछता है वो, वो कहां से लिया गया है? हम्म,
पहले वाला लाइन पूरा क्या लिखा? वो कहाँ से लिया गया?
क्या कौन सा?
तीन पॉइंट लिखा है ना? सामने की बात। कहाँ से लिया?
मैं पूछ रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट का जो परामर्शदायी क्षेत्राधिकार है वो कहां से लिया गया है? हम्म? कोई बात नहीं, लिख लो नीचे कनाडा, कनाडा में लिखो क्या क्या है। शक्तिशाली केंद्र के साथ, शक्तिशाली केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था। दूसरा पॉइंट, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना। फिर देखो केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, तो साथ में लिख लो एससी का परामर्शदायी क्षेत्राधिकार, एससी का परामर्शदायी क्षेत्राधिकार। अच्छा, आपातकाल के दौरान जो हम लोग फंडामेंटल राइट का निलंबन कर सकते हैं, ये कहां से लिया गया है? हम्म? लिखो जर्मनी का, लिखो जर्मनी, इसमें लिखो आपातकाल के दौरान फंडामेंटल राइट का निलंबन, आपातकाल के दौरान संविधान का मौलिक अधिकारों का निलंबन। फिर यूएसएसआर लिख लो, सोवियत संघ,
ड्यूटी ड्यूटी
हम्म? हाँ हाँ, मौलिक कर्तव्य तथा प्रस्तावना में न्याय का आदर्श, प्रस्तावना में न्याय का आदर्श। जीएस के बच्चों के अलावा कोई बच्चा बताए भाई कि न्याय का सीक्वेंस क्या है प्रस्तावना में? सबसे पहले कौन सा न्याय, फिर कौन सा न्याय, फिर कौन सा न्याय।
सामाजिक आर्थिक राजनीतिक।
सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय।
चलिए बहुत बढ़िया लिखेंगे आप लोग, ये तो हो गया। फिर मैं वैसे ही पूछ रहा था, नीचे लिखेंगे फ्रांस का,
उन्नीस सौ साठ में सेकंड
यूएसएसआर का था मौलिक आपका कर्तव्य और प्रस्तावना में न्याय का आदर्श, प्रस्तावना में न्याय का आदर्श। फिर लिखेंगे फ्रांस, फ्रांस इसमें क्या है? गणतंत्रात्मक व्यवस्था, गणतंत्रात्मक व्यवस्था और स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व के आदर्श, स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व के आदर्श। जापान से क्या लिया भाई? हाँ, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अब नीचे लिखो दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट वाले। एक तो लिखो संविधान का संरचनात्मक भाग कहां से लिया गया, स्ट्रक्चरल, संविधान का संरचनात्मक भाग। तो उसके आगे लिख लेना भारत शासन अधिनियम 1935, भारत शासन अधिनियम 1935। फिर लिखो संविधान का दार्शनिक भाग, संविधान का दार्शनिक भाग, दार्शनिक भाग में क्या क्या आता है भाई?
सर बंधुता जैसे आ गई, जितने भी
नहीं, वैसे अगर ओवरऑल देखें बड़े सेगमेंट के तौर पर संविधान में कौन सी चीजें दार्शनिक में काउंट करेंगे हम?
कंप्लीट प्रस्तावना
हैं?
सर जैसे धर्मनिरपेक्ष हो गया।
नहीं, वो तुम कहीं कह रहे हो, बट मैं ये कह रहा हूं कि अगर हम सेगमेंट के तौर पर देखें तो फिर किसको करेंगे? मौलिक अधिकार और डीपीएसपी, है ना। तो अब दोनों ही आपको पता है, मौलिक अधिकार कहां से लिए गए?
सर
यूएसए से, और नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से। तो दार्शनिक भाग अगर देखेंगे तो यूएसए तथा अमेरिका, यूएसए तथा आयरलैंड। फिर संविधान का राजनीतिक भाग कहां से लिया गया है? संविधान का राजनीतिक भाग ब्रिटेन। अच्छा, संविधान का संशोधन जो है एक विशेषता है संविधान की, है ना, कठोर और लचीला आप लोगों ने बोला, जीएस वाले बच्चे चुप रहेंगे, नए बच्चे बताएंगे भाई कितनी तरीके से संविधान में संशोधन, संविधान में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अनुसार तीन प्रकार से संशोधन किया जा सकता है। ठीक है ये स्टेटमेंट? क्यों?
दो तरीके बताए गए
कौन कौन से?
विशेष बहुमत और एक विशेष बहुमत के साथ राज्य
राज्यों का, तो सामान्य उसमें काउंट नहीं होगा। तीन सौ अड़सठ में जो है सामान्य बहुमत नहीं आएगा, याद रखेंगे इस चीज को। तीन तरीके से काउंट नहीं होता है, एक आपका आता है विशेष और एक राज्य। राज्यों वाला कब पूछेंगे?
जब इस फंड फेडरल स्ट्रक्चर पे बात हुई।
हाँ, जब संघ से जुड़ा हुआ कुछ मैटर होगा, संघात्मक ढांचे से जुड़ा कोई मैटर होगा, जैसे राष्ट्रपति संघ से जुड़ा हुआ है, है ना, जैसे जीएसटी वाला था, उनकी शक्तियां जो वित्तीय शक्तियों को कम करना था, ज्यादा करना था, इन सब चीजों से राज्यों की शक्तियों पर जहां प्रभाव पड़े उससे आप लोग तीसरे तरह का संशोधन देखेंगे। अब तक भारतीय संविधान में कितने संशोधन हो चुके हैं?
एक सौ नौ के आसपास
एक सौ छह। चल रही है कुछ संशोधनों के प्रोसेस की प्रक्रिया और वो हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा सवाल इस तरह से फैक्चुअल तो नहीं पूछेगा। अच्छा, अब जल्दी से आप लोग बताएंगे संविधान की संघात्मक विशेषताएं कौन सी और एकात्मक कौन सी। दो सवालों का जवाब देंगे पहले। ये कौन सी विशेषताएं? संविधान की सर्वोच्चता संघात्मक विशेषता है, क्यों?
संविधान सर्वोपरि है संविधान के तहत।
संघात्मक विशेषता क्यों कहते हैं इसको?
इसमें संविधान
क्योंकि केंद्र और राज्य के स्तर पर उसका प्रभाव।
रहता है, इसलिए केंद्र को प्रमुख माना गया है।
संविधान से ही शक्तियों का स्पष्ट विभाजन जो भारत का
संघात्मक विशेषता क्यों है ये?
दो सरकारों का प्रमुख होता है।
तुम सारी एक एक करके विशेषताएं बता डालो। <laughs> मैं इस पे स्टिक रहने के लिए कह रहा हूं, तुम सारी विशेषताएं बताते चले जा रहे हो। मैं ये कह रहा हूं कि संविधान की सर्वोच्चता जो है इसको संघात्मक विशेषता क्यों कहते हैं? आपने आंसर तो दे दिया कि संविधानात्मक, कोई ऐसा भी है एकात्मक कह रहा हो, एकात्मक हो सकती है ये विशेषता, तो कोई ऐसा है तो वो भी बता सकता है कि एकात्मक क्यों। न्यायपालिका की स्वतंत्रता संघात्मक क्यों है बच्चे? आपका नाम क्या है भाई? ब्लैक शर्ट, हाँ वैभव। चलिए तैयारी अच्छी है आपकी सब, वैसे जितने भी बच्चे हैं आप सब लोग आंसर दे रहे हैं, अच्छा लग रहा है सुन के। आप बताएं भाई क्यों कहते हैं इसको न्यायिक स्वतंत्रता को संघात, ये संघात्मक है एकात्मक है? ये भी संघात्मक है, क्यों
ज़्यादा है।
है?
मतलब न्यायपालिका जब क्लैश होता है संघ में और राज्यों में तो न्यायपालिका उसका वो करेगा सेटलमेंट तो न्यायपालिका की भूमिका होनी चाहिए।
हाँ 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 हम्म हम्म हाँ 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 सही बात। अब देखो थोड़ा सा ना एक्सप्लेनेशन, आप लोग क्या है लास्ट की दो लाइनों पे फंस जा रहे हो, आप पता है आपको इसका मीनिंग, बट आप ये नहीं बता पा रहे हो प्रॉपर तरीके से क्यों। एक चीज सोच के देखो, अगर मैं ये कहूं कि संविधान सर्वोच्च नहीं है तो राज्य की शक्तियों को कौन सुरक्षित करेगा? सोच के देखो आप। तो संविधान का सर्वोच्च रहना ये कहीं ना कहीं पे राज्य की जो भी शक्तियां डिफाइन की गई हैं उसको सुरक्षित रखने का काम करेगा संविधान। इसी के साथ मैं आपको एक चीज कह देता हूं, अगर संविधान लिखित है, ये कौन सी किसमें आएगा भाई, एकात्मक में या किसमें? फिर इसको इसी से लिंक कर लो। अगर लिखी है ना तो केंद्र दबदबा नहीं कह सकता है, केंद्र तानाशाही पे नहीं उतर सकता है। क्यों? क्योंकि राज्य की शक्तियां भी वहां पर लिखी हुई। तो राज्य की शक्ति, या फिर इसको हम ये कहें कि संघात्मक ढांचे को सुरक्षित करने का प्रावधान है, इसलिए इसको संघात्मक प्रावधान कहते हैं। सबसे ज्यादा इसमें ट्रैप होते हैं बच्चे, तो इसको याद रखेगा। अगर न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं होगी तो राज्यों का संघ जो भारत में है उसको बचाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं होगी तो किसके फेवर में काम करेगी? केंद्र के फेवर में, तो राज्य तो रह जाएंगे। इसलिए ये दो तीन चीजें ऐसी हैं जिन पर सवाल बहुत ज्यादा आपको उलझा, और ये तो बार बार पूछा गया है, अभी भी सीधा सवाल भी आया था न्यायपालिका, अभी मुझे लगता है 2022 के Prelims का सवाल, न्यायपालिका की स्वतंत्रता कौन सी विशेषता है? तो ये चीज आपको थोड़ा सा याद रखनी है। ओवरऑल आप बता देंगे संघात्मक में क्या क्या आएगा। और हम्म, बोले भाई नए बच्चे, अब आप चुप कर गए। बोले संघात्मक कौन कौन सी विशेषताएं? आपका नाम क्या है?
इधर सर इधर
एदर, एदर राठौर, थोड़ा यूनिक सा नाम है एदर, अच्छा है। बताएं भाई एदर।
सर दो सरकार,
हाँ, दो सरकारें,
शक्तियों का विभाजन,
वेरी गुड। हम्म,
लिखित संविधान,
हम्म, दो तीन तो अभी हम लोगों ने देख ही लिए।
संविधान की सर्वोच्चता,
हाँ,
संविधान की कठोरता,
संविधान की कठोरता क्या इसी में आएगा? संविधान की कठोरता इसी में आएगा?
स्वतंत्र न्यायपालिका, स्वतंत्र न्यायपालिका,
संविधान की कठोरता इसी में आएगा? श्योर,
यस सर,
पक्का? ठीक, आगे स्वतंत्र न्यायपालिका,
स्वतंत्र न्यायपालिका, द्विस्तरीयता।
क्या द्विसदनीयता, हाँ ठीक, बहुत बढ़िया भाई, वेरी गुड। राठौड़ जी छा गए आज तो आप। आप बताओ एकात्मक कौन कौन सी है?
संसदीय सर्वोच्च संसदीय सर्वोच्चता
हम्म, संसदीय सर्वोच्चता, ठीक है, और
एकीकृत न्यायपालिका,
एकीकृत न्यायपालिका, हाँ, और
राज्यपाल
हम्म, राज्यपाल की नियुक्ति, सही बात है, और
लचीला संविधान,
है
लचीला संविधान।
लचीला संविधान एकात्मक विशेषता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं या है? संविधान का लचीला होना कौन सी विशेषता है भाई? दो ही लोग क्यों बोल रहे हैं? सर वीडियो रुक रही है, एक बार रिफ्रेश कर लेंगे भाई, कहीं किसी का नहीं रुक रहा है। हम्म? पक्का? तो लचीला संविधान तो ऑब्वियस सी बात है ना, केंद्र कभी भी चेंज कर सकता है सामान्य बहुमत से, तो उसको तो एक हिसाब से केंद्र को ही पावर मिल जा रही है ना, एकात्मक पावर मिल जा रही है केंद्र को, हंसना नहीं है अभी ज्यादा। <clears throat> ठीक है, अब संसदीय व्यवस्था की विशेषताएं कौन कौन सी होंगी? ले लीजिए, पेन चाहिए आपको, ले लीजिए। संसदीय व्यवस्था की विशेषताएं कौन कौन सी हैं? अच्छा, ब्रिटेन का संविधान कौन सा है भाई? संघात्मक के एकात्मक है ना? और भारत का संविधान संघात्मक भी है, एकात्मक भी है, दोनों चीजें समय के अनुरूप जो है हम लोग कभी एकात्मक बन जाते कभी नहीं। आपातकालीन प्रावधान कौन से हैं? एकात्मक में आ जाए। चलिए अच्छी बात। संसदीय विशेषताएं बताएं भाई, तो संसदीय प्रणाली की विशेषताएं कौन कौन सी हैं? अच्छा, जो बच्चे जीएस से अलावा हैं वो एक बार बताएंगे कि भारत में संसदीय व्यवस्था, ये सवाल प्री में अभी पूछा गया था, संसदीय व्यवस्था की बुनियादी विशेषता क्या है? संसदीय प्रणाली की बुनियादी विशेषता विदाउट ऑप्शंस बताएँगे भाई। देखो अभी कुछ कुछ सवाल ऐसे पूछ रहा है जिसमें तीन ऑप्शन भी सही है पर चौथा ज्यादा सही, उस तरह का ये सवाल है। बताएँ आप, तीन ऑप्शंस के अलावा भी मैं आपको ऑप्शंस नहीं दूँगा, आप लोग मुझे सीधे बताएँ। अब लोग आप यूपीएससी के लेवल वाले बच्चे हैं, Prelims देना है आपको, बताओ बुनियादी का मतलब क्या होता है? जिसके बिना वो उसका कोई मतलब है ही नहीं, वो ढांचा ही गिर जाएगा, मतलब एक मूल स्तंभ है। कौन सी होगी फिर? आप लोग नहीं, नए बच्चे बताएँ। इतना सन्नाटा क्यों है भाई, बताएँ। कौन सी ऐसी एक विशेषता संसदीय विशेषता की चुनना चाहोगे जिसके बिना संसदीय व्यवस्था ही गिर जाएगी, कोई मतलब ही नहीं है उसका। अनु बताएँ, ऑनलाइन में भाई कोई बच्चा अगर जानता हो तो बताए आंसर।
विपक्ष का होना।
कैसी बात कर दी। <laughs> हाँ नहीं पता है। हाँ भाई जीएस वाले आप लोगों को पता है?
राइट
ऑप्शंस तो फिर वो भी पकड़ लेंगे।
मौलिक अधिकार और चुनाव।
कैसी बात कर दी, कब से चुप करके बैठे हो तो फिर इसका मतलब हम सोच रहे तुम लोगों को पता है। सिंपल सी चीज ये है, आप एक चीज सोच के देखिएगा, संसदीय प्रणाली की बुनियादी विशेषता ये है कि लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व। ये सवाल यूपीएससी ने प्री में पूछा अभी 2018 या 19 के Prelims का सवाल कि भारत में संसदीय प्रणाली की बुनियादी विशेषता क्या है। बुनियादी मतलब जिसके बिना बाकी तीन में जैसे प्रधान, सब कुछ ऑप्शंस था उसमें, पीएम का जो है चुनाव जो है वो बहुमत से होगा या सरकार जीत कर आएगी, इस तरह की चीजें जो भी आप लोग जानते हो संसदीय प्रणाली की नॉर्मल विशेषताएँ होती हैं, नाम मात्र का प्रमुख होगा, वास्तविक पीएम होगा, ये सब चीजें। बट चौथी चीज ये है कि इसके अगर आप उत्तरदायित्व को हटा देते हो ना, जिसको हम लोग अविश्वास प्रस्ताव भी कहते हैं, अगर आप इसको हटा देते हो तो आप सोच के देखो संसदीय प्रणाली है क्या।
पीएम का चुनाव कैसे भी हो क्या फर्क पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं है ना। बट ये चीज ऐसी है जिसके बिना आपके संसदीय प्रणाली का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। बिल्कुल सामूहिक उत्तरदायित्व पूजा, वेरी गुड, अगर पहले आंसर दिया है वेरी गुड भाई, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, अब कुछ कुछ लिख भी लो पैरेलल। संसदीय प्रणाली की विशेषताएं, दो चार पॉइंट लिख लो। संसदीय प्रणाली की विशेषताएं। पहला, राष्ट्रपति नाम मात्र की कार्यपालिका, राष्ट्रपति नाम मात्र की कार्यपालिका, राष्ट्रपति नाम मात्र की कार्यपालिका। दूसरा, प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल, प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका, प्रधानमंत्री तथा मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका। तीसरा, बहुमत वाले दल का शासन, बहुमत वाले दल का शासन। अगला, पीएम तथा सीएम के नेतृत्व में सरकार, पीएम तथा सीएम के नेतृत्व में सरकार। अगला, विधायिका में मंत्रियों की सदस्यता, इसको अंडरलाइन कर लेना, भूल जाते हैं बच्चे। विधायिका में मंत्रियों की सदस्यता। फिर लिखो निचले सदन का विघटन, निचले सदन का विघटन। एक सवाल का जवाब देंगे, सुप्रीम कोर्ट ने कौन से केस में ये बात कही थी भाई कि डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट के संतुलन पर संविधान टिका हुआ है? ठीक है ना, इसको, इस केस को याद रखना आप लोग। इस पे सीधा सवाल अभी तक बना नहीं है यूपीएससी Prelims में, मुझे लगता है ये सवाल कभी भी आने वाले एक आध साल में पूछ सकता है, तो इस केस को याद रखिएगा। केशवानंद भारती से ज्यादा दिक्कत मत करिएगा इसको, है ना। अब जो है बाकी जो विशेषताएं जैसे फंडामेंटल राइट जो है या ये तो ये तो हम लोग अलग से भी पढ़ने वाले हैं। अब अनुसूचियों के बारे में बताएं जल्दी से, पहली में क्या है, दूसरी में क्या है, तीसरी में, चौथी में, पांचवी में क्या क्या है बताओ। तीसरी अनुसूची क्या कहती है भाई? कितने लोग कह रहे हैं कि शपथ से रिलेटेड है, शपथ वाले, ठीक है। दूसरी में क्या है?
सैनिक में
वेतन भत्ते।
वेतन भत्ते। चौथी में क्या है? क्या राज्यसभा,
राज्यों में राज्यसभा की सीटों का
ठीक है। पांचवी,
अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति
अच्छा, छठी में।
असम, मेघालय,
हम्म
मिजोरम।
मिजोरम, हाँ, मेघालय, त्रिपुरा, ये वो अनुसूचित जनजाति है।
त्रिपुरा मिजोरम।
हम्म अच्छा, जनजातीय सलाहकार आप लोग नहीं, जनजातीय सलाहकार परिषद कौन से में स्थापित की जाती है? ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल। जनजातीय सलाहकार परिषद कौन सी अनुसूची के तहत स्थापित किया जाता है? या छठी? अच्छा, पक्का पांचवी वाले हैं लोग। अच्छा, स्वायत्त जिले ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट, ये कौन सी, ठीक है, याद रखना इसको। जल्दी से अनुसूचियों के बारे में एक शॉर्ट में लिख लो। पहली, राज्यों के नाम, राज्यों के नाम, अनुसूची बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्री के नंबर हैं, कई बार आ जाए तो दे दो बस। राज्यों के नाम, यूटी के नाम आदि जो भी है शॉर्ट में लिख लो, यूटी के नाम। दूसरा शॉर्ट में लिख लो वेतन तथा भत्ते, तो राष्ट्रपति और ये सब चीजें, वेतन तथा भत्ते। तीसरा शपथ, शॉर्ट में शपथ। चौथा, राज्यसभा में, राज्यसभा में राज्यों तथा यूटी का प्रतिनिधित्व, राज्यसभा में राज्यों तथा यूटी का प्रतिनिधित्व। पांचवी, अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजाति के प्रशासन, अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजाति के प्रशासन, गरम ले आना अगर उस, इसमें, हाँ अलग बॉटल में ले आना, ये प्रशासन का उल्लेख। छठी में सिर्फ नाम लिख लो, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, और आगे डाल देना एसटी जनसंख्या का प्रशासन, एसटी लिख देना बस समझ जाओगे। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। सातवीं में सूचियां हैं, है ना, जल्दी से लिखो। संघ सूची में 97 विषय, संघ सूची में 97, राज्य सूची में 66, राज्य सूची में 66 और समवर्ती सूची में 47।
समवर्ती सूची में 47। ये सातवीं हो गया। आठवीं में भाषा है, लिख लो। अभी कितनी है उसमें? 22, और मूल रूप कितना था? 14। वेरी गुड। अंग्रेजी है क्या?
नहीं।
भोजपुरी,
नहीं। नहीं।
पंजाबी है, हम लोगों की है कुछ की नहीं? ठीक है, याद रखेंगे भाई। फिर लिखेंगे नवी अनुसूची, क्या है इसमें सबसे ज्यादा important prelims point of view से?
मोस्टली न्यू कानून से जोड़े जाते हैं, नए कानून से ऐसा कुछ लिखा था, एक बार आया था।
राठौड़ जी आप जब बोलते हो ना तो एक बार डरा देते हो। <laughs> तो अच्छा है, कॉन्फिडेंस आपका जो है बेहतरीन है। नौवीं अनुसूची किससे जुड़ी हुई भाई? क्या कहोगे उसमें नए कानून जुड़े जाते वो तो समझ में आ गया, किससे जुड़ी हुई है? भूमि सुधार। <laughs> लिखो, इससे बहुत बार सवाल पूछा है प्री में, पता है ना कौन से संशोधन से? फर्स्ट। दो तीन बार सवाल आया, पता है कैसे? एक बार कौन सी अनुसूची से, मतलब नौवीं में क्या है, दूसरा भूमि सुधार से जुड़ी हुई जो प्रावधान है कौन सी अनुसूची में, दूसरी बार सवाल ये, तीसरी बार सवाल ये है कौन से संशोधन से जोड़ा गया है, चौथी बार सवाल ये है पीएम कौन था उस समय। मतलब एक ही सवाल को रिपीटेड रिपीटेड पूछ रहा है यूपीएससी। दो सूचियां हैं, तीन जिस पर सवाल बहुत बार पूछा गया है, एक आपका दसवीं अनुसूची, एक आपका नौवीं अनुसूची और एक आपका जो है चौथी अनुसूची, राज्यसभा में सीटों का आवंटन, और साथ में ये जो पांचवा और छठी वाला जो सीन है, ये जनजातियों वाला तो यूपीएससी को प्यार है इससे, ठीक है। तो लिखेंगे आप लोग नौवीं में भूमि सुधारों से संबंधित, पता ही है तो वरना जिनको नहीं पता है वो लिख लेंगे प्रथम संविधान संशोधन। दसवीं में लिखो क्या है, ग्यारहवां, ग्यारहवीं पंचायती राज से है ना, कितने विषय हैं भाई इसमें? 29, वेरी गुड। संशोधन कौन सा? 73, वेरी गुड। बारहवीं में शहरी स्थानीय सरकार, कितने विषय? 18, संशोधन चौहत्तरवां। कितने बच्चे अभी अगर मैं कहूं प्रस्तावना लिख सकते हैं पूरी? राठौड़ जी भूल गए थे। <laughs> कॉन्फिडेंस लाने में टाइम लगा। इधर राठौड़, इधर राठौड़, वैभव, नाम तो अच्छे हैं। लिखो फिर जल्दी से प्रस्तावना, शाबाश। देखते कितने लोग लिख पाते हैं।
पूरी प्रस्तावना लिख के दिखाओगे भाई, मजा आ जाएगा।
सर मुँह से बोलने के तो नहीं
लिख दो ना, क्या दिक्कत है आपको? दिक्कत हो जाएगी वो बोलने में भी, आप लिखने में ज्यादा बेटर कंफर्टेबल रहेंगे। चेक करेंगे ना कितनों को याद थी,
मुँह से ही बोलने के तो याद
तो चेक बाकियों का भी तो चेक करना है। आप मत लिखो भाई, कोई दिक्कत नहीं। लिख डाला भाई वैभव? नहीं लिख पा रहे, नहीं याद है।
सर पूरी याद
वो कहाँ चला गया बोलने वाला, निकल गया है? हाँ हाँ पी लो, वो पीछे रखा हुआ है। आपका क्या नाम है भाई? आपका ही केशव।
केशव सर आर्टिकल सब याद नहीं हो रहा है क्या किया जाए?
सभी याद करने भी क्यों है, कुछ कुछ याद करना है ना।
सर डेट भी याद नहीं हो रहा है।
डेट
डेट्स जो होते हैं।
लिख लिख के बच्चे याद करो। देखो कुछ क्या होता है, यूपीएससी की तैयारी करने वाले लोग ना फैक्ट नहीं याद कर पाते हैं। लिख लिख के आप प्रैक्टिस बार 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 खुद से रिकॉल करो, जहां पे भी बैठे हो वहां से रिकॉल करो। अच्छा ये कब किया था संविधान सभा, खुद से सवाल पूछो, खुद ही से लिखो, खुद से सवाल पूछो। दो तीन बार जब गलत हो जाएगा ना तो नहीं फिर भूलेगा, याद करना पड़ेगा लिख लिख के कुछ कुछ चीजें, क्योंकि अब पूछ रहा है डेट्स क्या करें। अब इस बार छब्बीस नौ, इससे भी पहले पूछा पर्यावरण दिवस को लेकर, तो ये सवाल डेट्स तो अब पूछ रहा है, तो दो तीन सवाल हम लोग खराब नहीं कर सकते हैं, इसको याद रखना है। लिख लिया भाई प्रस्तावना आप लोगों ने? चलो आप ही खड़े हो भाई, क्या नाम था आपका? केशव। और आप बोलोगे और ये सब चेक करेंगे। हाँ हम भी चेक करेंगे, धीरे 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 आराम से,
हमारे लोग हमारे हमारे लोग भारत में एक संपूर्ण बहु संपन्न समाजवादी वन निरपेक्ष लोकसत्तात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उस समय समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय विचार व्यक्ति विश्वास और धर्म की उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए। सर एक जगह मिस कर रहा हूँ वर्ड में।
कोई बात नहीं, अच्छा बोल गए अभी तक। हाँ आगे बोलो,
हाँ? उस समय समस्त नागरिकों को न्याय विचार व्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना।
पीछे चले गए तुम, आगे जाते ना।
सर एक वर्ड ना उसमें एक मिलता जुलता वर्ड है।
कोई बात, उन सभी में व्यक्ति की आगे।
उस समय व्यक्ति की व्यक्ति गरिमा सर मैं लिख दूंगा फिर
हम्म। <laughs> जब मैं तुम्हें कह रहा था केशव कि लिख लो, तब तुमने मानी नहीं मेरी बात। आप समझ में आया? <laughs> बैठ जाओ, क्योंकि बट चलो ठीक है, अच्छी बात है भाई, वेरी गुड, लड़के ने आधी ज्यादा सही बोल दी थी, पर जिस स्पीड में बोल नहीं, नहीं अच्छी बात है, आप बता दोगे सीक्वेंस आपको पता था।
सर मैं सारे वर्ड का
आप सब लोग बताएंगे भाई, तीन चार सवाल आप लोग मेरी तरफ से लिखेंगे सीक्वेंस को लेकर।
हैं? अगर आप अपने अपने स्तर पर मिलवा लीजिए ना जो उसने बोला है, काफी हद तक जो है, ठीक है।
क्या बोला?
अभी सवाल भी तो बनाने हैं, तो लिखो आप लोग जल्दी से लिखो, मुझे बताएंगे निम्नलिखित शब्दों का क्रम बताएं। आपको बताना है ऊपर से नीचे प्रस्तावना में कैसे लिखें, थोड़ा सा एक आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और मैं देखता हूं कितना जो है दिमाग तेज चल रहा है। बताएं भाई। पहला, गरिमा, गरिमा, प्रतिष्ठा, गरिमा, प्रतिष्ठा, बंधुता, पंथ निरपेक्ष, गणराज्य। बताओ।
सर प्लीज रिपीट इसको।
हम्म, गरिमा कौन कौन सा था भाई, कौन कौन से वर्ड बोले थे?
गरिमा प्रतिष्ठा
प्रतिष्ठा, हाँ भाई, तीसरा बंधुता, पंथ निरपेक्ष और गणराज्य।
पंद्रह
आप बताओ।
निरपेक्ष फिर गणराज्य
हम्म हम्म
फिर गरिमा प्रतिष्ठा बंधुता।
हम्म
गरिमा प्रतिष्ठा बंधुता।
ठीक है। और कितने लोग हैं भाई जो कह रहे हैं ये सही कह रहे हैं? वैभव के पीछे क्या नाम था? केशव। केशव सही कह रहे हैं ये?
नहीं गलत।
गलत है।
सब चार पांच ठीक है गरिमा प्रतिष्ठा भी साथ में ही
क्यों?
ये प्रतिष्ठा बाद में आएगा पहले आएगा गरिमा बाद में आएगा।
होता है।
गरिमा बाद में है। ठीक है, तो क्या बनेगा सीक्वेंस बताएंगे सिंपी जल्दी।
पंथ निरपेक्ष गणराज्य प्रतिष्ठा गरिमा बंधुता।
हम्म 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 बंधुता। तो आप थोड़ा सा वैभव और आप लोग लास्ट में जाके गड़बड़ कर गए, यही इसीलिए टेस्ट करवाना था ताकि पता चले। एक और लिखो,
निरपेक्ष गणराज्य।
पंथ निरपेक्ष गणराज्य प्रतिष्ठा गरिमा बंधुता।
प्रतिष्ठा गरिमा।
आप लिखो तीन और वर्ड लिखो, अधिनियमित, अधिनियमित, आत्मार्पित, अंगीकृत। अधिनियमित, आत्मार्पित, अंगीकृत। एक बार सब कर लें भाई, फिर बोलना है सबको, ऐसे नहीं।
अंगीकृत अंगीकृत अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। एक बार सबको कर लेने दो केशव बाबू। हो गया सबका भाई? हाँ आप बोलो केशव, बोलो आप।
अंगीकृत अधिनियमित आत्मर्पित करते हैं।
हम्म कितने लोग कह रहे हैं सही?
राठौड़ जी क्या है?
अंगीकृत अधिनियमित आत्मार्पित करते हैं।
तो हाथ क्यों नहीं खड़ा कर रहे? अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मार्पित। चलिए भाई बहुत अच्छी बात है, ऑनलाइन वाले बच्चों ने भी आंसर दिया। किसी ऑनलाइन वाले भी ध्यान रखेंगे भाई, कोई बच्चा देख के आंसर नहीं करेगा, फिर आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी प्रॉपर। एक दो और लिख लो, एक लिखो अखंडता, अखंडता, उपासना, अखंडता, उपासना, धर्म, अभिव्यक्ति। बताओ
अभिव्यक्ति धर्म उपासना अखंडता।
सही बोला है, बोले भाई और पीछे।
अभिव्यक्ति धर्म उपासना।
हम्म ठीक है, चलिए भाई, तो ये इस तरीके से इसको थोड़ा सा याद करने की कोशिश करना है। प्रस्तावना को लेकर दो चार फैक्ट लिख लो जल्दी से। पहला, अमेरिकी संविधान, अमेरिकी संविधान विश्व का पहला संविधान है। अमेरिकी संविधान विश्व का पहला संविधान है जिसकी शुरुआत प्रस्तावना से हुई। अमेरिकी संविधान विश्व का पहला संविधान है जिसकी शुरुआत प्रस्तावना से हुई। कौन सा संशोधन था भाई? शब्द जोड़े गए तीन। हाँ तो लिखो बयालीसवें संविधान संशोधन, शॉर्ट में लिख लो बयालीसवां संशोधन और तीन शब्द लिख लो आगे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। एक सवाल लिखो आप लोग, एक सवाल लिखेंगे भाई सभी बच्चे। लिखो, निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत है? निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत है? पहला, प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है। लिखो पहला स्टेटमेंट लिखो, प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है। दूसरा, प्रस्तावना, प्रस्तावना ना ही विधायिका की शक्तियों को प्रतिबंधित करती है। प्रस्तावना ना ही विधायिका की शक्तियों को प्रतिबंधित करती है। मेरे को जिन्होंने लिखा है नहीं लिखा है ऑप्शंस देंगे आप लोग उसके अकॉर्डिंग बताएँगे भाई कौन सा ऑप्शन है आप लोगों का। हाँ भाई,
सर दूसरा स्टेटमेंट क्या था? प्रस्तावना
विधायिका की शक्तियों को
ना ही विधायिका की शक्तियों को प्रतिबंधित करती है। अब ऑप्शंस आप लोगों के सामने, मुझे ऑप्शंस बताओ, मुझे नहीं बताओ, एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए ना मुझे, ऑप्शंस में बताओ कितने लोग कह रहे हैं कि ए सही है, कितने कह रहे हैं बी सही, ये बताओ मुझे जल्दी से। ए वाले कितने हैं, बी वाले, अच्छा बी में सिर्फ एक ही पर्सन है, ठीक, वैभव हम्म, या केशव, हाँ सी में, और डी वाले कितने, एक दो तीन चार पांच छह, मतलब छह के आसपास लोग हैं जो नन वाला कह रहे हैं। तो बाकी लोग आंसर क्यों नहीं कर रहे भाई? दो तीन लोग हैं जो आंसर नहीं कर रहे, आप <laughs> नन में आप जो हो, क्या नाम है आपका, केशव, आपका कौन सा अटेम्प्ट होगा?
सर ये पहला है।
फर्स्ट अटेम्प्ट है। हाँ भी आपका वैभव
सर मैंने पहले दो बार दिया था।
दिया था, प्री नहीं हुआ है या मेंस लिख चुके हो?
स्टेट पीसेस के लिए थ्री
कोई बात नहीं, इस बार प्री मेंस इंटरव्यू सब होगा, चिंता मत करो। अनु आपका कौन सा अटेम्प्ट है ये? फर्स्ट, फर्स्ट पक्का?
फर्स्ट
राठौड़ जी,
ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ है।
अच्छा चलिए अच्छी बात है, तैयारी अच्छी कर रखी है आपने। हम्म, आपका क्या नाम है भाई? हम्म, यासिर, आपका कौन सा अटेम्प्ट है?
कैसे?
फर्स्ट अटेम्प्ट। तो वैभव हैं जो क्लास में मतलब थर्ड अटेम्प्ट देंगे, बाकी सब बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट वाले हैं। सच बोल रहे हो ना भाई, कोई छुपाना नहीं है फैक्ट को। उस है
क्या ही छुपाना
नहीं, फैक्ट तो फैक्ट होता है, छुपाने वाली बात कई होते हैं ना, जानबूझ के फर्स्ट बताते हैं, तो उससे क्या है आप अपने स्तर को ही कम कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। सच जो है एकदम सच रखना चाहिए चीजों को लेकर। नन वाले काफी सारे लोग क्यों है भाई नन? और आप बताओ भाई सबसे पहले केशव, बी क्यों?
भी लिमिटेशन भी लगाती है सर। अगर मान लीजिए कोई क्लियर नहीं है तो प्रस्तावना को एक सुप्रीम कोर्ट भी देखती है उस चीजों में और मतलब लिमिटेशन लगाती है कि इसके बाद आपको नहीं बनाना है। ये मेंटल हेल्थ को दिखाता है उन व्यक्तियों को जो गलत है।
ऐसा कुछ ऐसा कुछ नहीं, हम्म, ऐसा कुछ नहीं, ये प्रॉपर तरीके से लिखा हुआ है। तो ना तो ये शक्तियों का स्रोत होगी, ना ही ये विधायिका की शक्तियों को कंट्रोल करे। तो इसका मतलब नन ऑप्शन है जिसमें कोई भी स्टेटमेंट आपका ठीक नहीं। इसको याद रखिएगा, इसीलिए मैंने इस चीज को बनाया। अभी ये सवाल बचा हुआ है।
सर एक जवाब है सर, लेकिन ये भी तो है कि कर सकती है क्योंकि ये तो संविधान निर्माताओं के उनको भी तो दिखाता है सर प्रस्तावना, वो कैसा सोचते थे।
हाँ हाँ, आपको अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट करना है बच्चे, या संविधान के अकॉर्डिंग। सोच के देखो कि विधायिका की शक्तियों पर अगर कंट्रोल लगा ले प्रस्तावना, इतनी पावर प्रस्तावना को दे दी जा सकती है। सोच के देखो आप, संविधान का हिस्सा कंट्रोल करे संसद को समझ में आता है, बट प्रस्तावना एक डॉक्यूमेंट जिसको है, जिसको अभी तक कई बार इस चीज में भी सुप्रीम कोर्ट उलझता रहा है कि अंग है कि नहीं। वर्तमान कंडीशन क्या है भाई, प्रस्तावना संविधान का अंग है। पहले तो इसी में उलझे रहे कि अंग भी है कि नहीं है ना। इवन प्रस्तावना को सबसे लेट में ऐड किया गया है संविधान में, सबसे बाद लागू किया गया है। तो इतनी पावरफुल इकाई थी कि वो बॉडी को कंट्रोल कर ले विधायिका को, तो उसको तो सबसे पहले रखना चाहिए था। इवन उसके बारे में क्लैरिटी रखनी चाहिए थी संविधान, क्या ये भाग है कि नहीं है। सुप्रीम कोर्ट को फाइनल करना पड़ा है। तो प्रस्तावना को सेगमेंट को देखो, संविधान को मत देखो। प्रस्तावना अपने, और ये प्रॉपर क्लैरिटी से लिखा भी हुआ है कि ये ना तो ये किसी चीज को कंट्रोल करेगी, ना ही ये शक्तियां भी देगी। ये प्रस्तावना के साथ कुछ चार पांच फैक्ट है जो आप लोगों को अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। लिख लो नीचे, प्रस्तावना ना तो वाद योग्य है, प्रस्तावना ना तो वाद योग्य है और ना ही इसे न्यायालय द्वारा लागू किया जा सकता है। प्रस्तावना ना तो वाद योग्य है और ना ही इसे न्यायालय द्वारा लागू किया जा सकता है। अगला, प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है, प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है और, और ना ही विधायिका की शक्तियों को प्रतिबंधित करती है, और ना ही विधायिका की शक्तियों को प्रतिबंधित करती है। भारत के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश थे भाई एम हिदायतुल्ला, उन्होंने एक बात कही थी, वो भी लिख लो।
देखो एम हिदायतुल्ला ब्रैकेट में लिख लेना ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश या ग्यारहवें सीजीआई के अनुसार, के अनुसार प्रस्तावना, प्रस्तावना अमेरिका की, अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा के समान है। अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा के समान है, परंतु, परंतु यह घोषणा से भी ज्यादा है, परंतु यह घोषणा से भी ज्यादा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक घोषणा है प्रस्तावना, उससे कहीं ज्यादा है, सपनों को एकदम समा के चलती है ये संविधान के,
सर लास्ट टाइम रिपीट करना
परंतु यह घोषणा से
न्याय का सहारा ले सकती है प्रस्तावना।
है।
सुप्रीम कोर्ट न्याय का सहारा ले न्याय करने के लिए प्रस्तावना का सहारा ले सकती है।
आपने क्या लिखा है कि ना तो ये वाद योग्य है, इसको लेकर आप कोर्ट नहीं जा सकते, बट सुप्रीम कोर्ट चेक कर सकती है कि अगर मान लो उसको कोई एक्ट बना है, उसने कोई कानून बना है और उसको लगता है कि ये प्रस्तावना के सपनों को साकार करती है, तो उस एक्ट को असंवैधानिक होने से बचा सकता है। ये चीज तो है ना। डीपीएसपी को लेकर भी सुप्रीम कोर्ट का यही रवैया है कि अगर कोई कानून ऐसा है जो डीपीएसपी को लागू करने के लिए कर रहे हैं हम, तो हो सकता है बचा ले, ये कुछ फिक्स नहीं है कि बचा है, वो पर नजर में रखता है कि अगर ये चीज जो है महिलाओं को इक्वालिटी प्रोवाइड करने की कोशिश कर रही है तो कई बार उस तरह के कानून को असंवैधानिक होने से वो बचा सकता है। एक दो फैक्ट और लिखो, प्रस्तावना से क्या-क्या चीजें निकलती है ये भी लिखो। प्रस्तावना को अध्ययन दृष्टि से, प्रस्तावना को अध्ययन दृष्टि से चार भागों में विभाजित किया जा सकता है। प्रस्तावना अध्ययन दृष्टि से चार भागों में विभाजित, शॉर्ट में लिख लो। पहला मतलब क्या बताती है, सत्ता का स्रोत, पहला पॉइंट सत्ता का स्रोत। दूसरा सरकार का स्वरूप, सरकार का स्वरूप। तीसरा शासन व्यवस्था का लक्ष्य, शासन व्यवस्था का लक्ष्य। संविधान का अधिनियमन, लास्ट डेट कब, संविधान का अधिनियमन। नीचे लिख भी लो। भारत में शक्ति का स्रोत, भारत में शक्ति का स्रोत भारत के लोग हैं। जल्दी से चारों का लिख लेते हैं। भारत में शक्ति का स्रोत भारत के लोग हैं। दूसरा, भारतीय राज्य की प्रकृति, भारतीय राज्य की प्रकृति डैश देके लिखो प्रभुत्व संपन्न, प्रभुत्व संपन्न कॉमा समाजवादी कॉमा पंथ निरपेक्ष कॉमा लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। लिखो संविधान का उद्देश्य, तीसरा पॉइंट, प्रकृति लिख लिया, अब लिखो उद्देश्य, संविधान का उद्देश्य। चार चीजें, न्याय, न्याय कॉमा स्वतंत्रता कॉमा समानता कॉमा बंधुत्व। और चौथी चीज अधिनियमन की तिथि, अधिनियमन की तिथि 26 नवंबर 1949। किसने कहा कि संविधान जो का पहचान पत्र है प्रस्तावना?
पालकी वाला।
लिख लो वो भी। एन ए पालकीवाला के अनुसार, एन ए पालकीवाला के अनुसार प्रस्तावना संविधान का पहचान पत्र। बोलते चलो भाई एक एक जो करके जो शब्द हैं उसका मीनिंग। संप्रभुता, बस समझ लेंगे, आपको पता ही है। संप्रभुता का मतलब है,
भारत अपने
मतलब हम पे कोई कंट्रोल नहीं करेगा। सिंपल सी बात यह है कि हम विदेश नीति संचालन में भी फ्री हैं और राष्ट्रीय अगर हमें कोई डिसीजन लेना है, कानून बनाने में कोई कंट्रोल नहीं करेगा हमें, है ना। एक समय था, है
डब्ल्यू एच ओ ऐसे संगठन है जिसमें रहते हैं।
तो अलग चीज है, इंडिया अपने हिसाब से बना हुआ है, डब्ल्यू एच ओ और वर्ल्ड बैंक जैसी संस्थाओं का।
क्या कह रहे हो, वो नहीं, वो उसमें नहीं जाना है। भारत की विदेश नीति पर क्या किसी का कंट्रोल है? ऐसे तो व्यवहारिक रूप से अमेरिका का काफी हद तक कंट्रोल रहता है, बट हम फ्री माइंड से चलते हैं और जहां जहां पे जरूरत हुई है हमने अमेरिका को आंखें भी दिखाई, ऐसा नहीं है। तो संप्रभु देश है भारत, ये हमारी खूबी। संप्रभुता का मतलब ये होता है कि हमारे जो आंतरिक डिसीजन हो और बाहरी डिसीजन किसी के प्रभाव में हम नहीं लेंगे। अब तक यहां तक रहो, एक्सट्रीम नॉलेज को फिक्स नहीं करना है, मिक्स नहीं करना है बीच में। दूसरा समाजवादी, बताओ इसका क्या मतलब है?
सर सोशल।
जस्टिस के लिए काम किया।
सामाजिक न्याय के लिए काम किया। समाजवाद को किसको बोलते हैं भाई? हम्म?
सर एक वेलफेयर कंट्री के रूप में।
हाँ, कल्याणकारी राज्य के रूप में सरकार का नियंत्रण थोड़ा ज्यादा रहता है, सरकार ही मुख्य डिसीजन लेती है, उत्पादन क्या होगा, है ना, किस क्या प्राइस होगा, कीमत क्या होगा, कहाँ पर किया जाएगा, किस तरीके से किया जाएगा, ये सारे डिसीजन कौन लेती है? सरकार। तीसरा पंथ निरपेक्ष, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। धर्मनिरपेक्ष वर्ड सही है या पंथ निरपेक्ष?
सर पंथ निरपेक्ष।
धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष में क्या अंतर होता है?
सर धर्म का मतलब होता है धारण करने योग्य, और हर राष्ट्र का एक अपना धर्म होता है जो उसको कर्तव्य ड्यूटी की तरह किया जाता है इंडियन मतलब कॉन्टेक्स्ट में।
हम्म हम्म
तो पंथ का मतलब होता है सर प्रैक्टिस जिस हिसाब से करते हैं किसी भी मतलब एक एक रिलीजन का मतलब सर यूरोप में होता है गॉड से कनेक्शन, मतलब कनेक्टिविटी ऑफ गॉड कोई भी वे हो सकता है उसके लिए, तो उससे तटस्थता की बात होती है वहाँ पे।
कोई और बताए भाई? वैभव,
निरपेक्ष।
धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष में क्या अंतर है?
सर पंथ का मतलब ये कि हम किसी एक पर्टिकुलर पंथ कई सारे हो, हो सकते हैं, सेक्ट को मालूम करना हो सर ऐसे डायरेक्ट।
हम्म हम्म सिंपली एक्सप्लेन करो भाई, नहीं पता है? रितेश,
सर धर्म नैतिक मूल्य होते हैं और पंथ जो संप्रदाय जैसे।
<clears throat> बहुत बढ़िया, इतनी सी कहानी थी, सो उलझ जा रहे हो। धर्म का मतलब है, एक समय पर धर्मा शब्द आता था, आप लोग एथिक्स में पढ़ते होंगे, धर्मा का मतलब होता है नैतिक मूल्य, और पंथ होता है रिलीजन, जिसको आप बोलते हैं हिंदू, मुस्लिम, सिख। और हिंदू तो अपने आप में भी धर्म नहीं मानता है सुप्रीम कोर्ट, बट अगर आप देखेंगे जैसे सिख, <clears throat> मुस्लिम, ये सब क्या है? धर्म। तो अगर हम इससे निरपेक्ष करना है राजनीति को, इससे कर देंगे तब तो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा। नैतिक मूल्य खुद गांधी कहता है धर्म को रखना है। हाँ
वही बोला।
चलो ठीक है, आप बोले होंगे तो मुझे शायद समझने में भूल हो गई होगी, बट मेन चीज ये है कि धर्म का मतलब होता है नैतिक मूल्य। बस इतनी सी कहानी है, दो वर्ड बोलने होते हैं, <clears throat> उसको अच्छे से समझाना है, ठीक है। तो पंथ निरपेक्ष वर्ड का मतलब होता है कि हमें रिलीजन से को नहीं लेकर आना है राजनीति में, है ना। धर्म का मतलब नैतिक मूल्य से अगर रख देंगे अलग दूर, तो गांधी कह रहे हैं ये तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, तो फिर तो करप्शन ही कभी खत्म नहीं हो पाएगा राजनीति में। तो नैतिक मूल्य तो होने चाहिए, ठीक है। तो आप लोग लिखे धर्म निरपेक्ष का मतलब आप लोग पंथ निरपेक्ष का समझ गए। लोकतंत्रात्मक मतलब बोले।
जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन प्रणाली होता है।
ठीक है, जनता का जनता के लिए जनता द्वारा किया जाने वाला शासन जो है लोकतंत्र है। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या फर्क होता है भाई?
प्रत्यक्ष तो डायरेक्टली जनता के द्वारा होता है, अप्रत्यक्ष लोग जनता के द्वारा नहीं होता, बल्कि उनके द्वारा चुने गए प्रतिनिधित्व के माध्यम से चुना जाता है।
हम्म, कोई बात नहीं।
कॉम्पिटिशन देने के लिए।
हाँ, हमारी क्लास में एक लड़की है जो आपके पीछे बैठेंगे, ये भी बहुत तेज बोलते हैं, तो आप जो है एकदम एक्सट्रीम लेवल का कंपटीशन दोगे उनको।
सॉरी सॉरी
अरे कोई बात नहीं है, सॉरी की क्या बात। तो एक दूसरे पर्सन भी आए जो थोड़ा सा जनता शासक चुनेगी, रानी कह रही, अच्छी बात। भारत में कौन सा लोकतंत्र है भाई, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष? प्रत्यक्ष लोकतंत्र के कौन कौन से साधन होते हैं बताओ।
डायरेक्ट चुनाव होता है।
अच्छा, भारत में जो स्थानीय स्वशासन है वो कौन सा लोकतंत्र है? प्रत्यक्ष है वो, है ना, अप्रत्यक्ष नहीं। चलिए अच्छी बात। और अगर मैं बात कहूं प्रत्यक्ष लोकतंत्र के कौन कौन से टूल्स हैं तो कौन कौन से होंगे वो, कोई एक आधी बता दो।
डायरेक्ट चुनाव होता है। तो इसमें कैंडिडेट खुद कैंडिडेट के बेस पे वो मतलब चुनाव कैंडिडेट
जनमत संग्रह नहीं जानते आप लोग?
हाँ सर।
हर चीज पे मतलब किसी ना किसी मतलब मैटर पे, खास करके ब्रिटेन में आप देखे थे अभी थोड़ा टाइम पहले भी हुआ था ब्रेग्जिट को लेकर। तो ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र की चीजें दिखती हैं, हर चीज पे आप बुला लेते हो जनता से पूछना। भारत में ये पॉसिबल नहीं है, 140 करोड़ लोग हैं, हर चीज पे अगर उनका मत जानने लगोगे तब तो हो गया काम, है ना। आधे लोग फेवर में होंगे, आधे होंगे ही नहीं। गणराज्य का मतलब
जहाँ राष्ट्रपति का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होता है,
एक सेकेंड, हाँ हाँ <laughs> हाँ
और मिस्टेक भी हो सकता है, कंफर्म नहीं है।
कंफर्म। तुम कह भी देते हो तो मुकर भी जाते हो। हाँ, जहाँ राष्ट्रपति या सरकार जो जन राज्य का प्रमुख जो है, भारत में कौन है राज्य का प्रमुख? राष्ट्रपति है, सरकार का प्रमुख पीएम है। तो वहाँ पे राज्य का प्रमुख चुना जाता हो बस। अब चाहे वो प्रत्यक्ष चुना जाए चाहे अप्रत्यक्ष चुना जाए, चुना जाना चाहिए बस, समझ गए? तो ये कॉन्सेप्ट भी ध्यान में रखना है। तीसरा अगला न्याय मतलब, और तीनों टाइप भी बताओगे, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय का मतलब क्या होता है?
सामाजिक न्याय का मतलब होता है जो अ, किसी भी व्यक्ति का जो स्तर है दूसरे व्यक्ति के समान होना चाहिए, चाहे कोई भी केस हो, कोई भी केस हो, चाहे वो आर्थिक हो सकता है, उससे भी आर्थिक इसमें मतलब एक सोशल डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है कि कोई भी चीज जैसे पैसों का डिस्ट्रीब्यूशन है तो क्या ज़्यादा हाँ, वितरण समान होना चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हम्म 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 मतलब आर्थिक संसाधनों का वितरण समान होना चाहिए, ठीक है। तीसरा राजनीतिक न्याय।
राजनीतिक न्याय सर सबको समान अवसर पे मौका मिलना चाहिए हर क्षेत्र में, चाहे वो अपनी विचार रखने।
हम्म हम्म
की बात हो, व्यक्ति की बात हो या फिर स्वशासन की बात हो, उसमें राजनीतिक न्याय में भी वो कंसिडर किया जाए।
हम्म। और क्या कर सकते हैं राजनीतिक न्याय में? रितेश, वोट देने का भी सभी को अधिकार हो और चुनाव लड़ने का भी सभी को अधिकार, ये एक हिसाब से राजनीतिक न्याय हो। ठीक है, स्वतंत्रता।
ये तो कई केस में बोला जा सकता है, प्रेस हो सकता है या फिर अपने मत को रखने का स्वतंत्रता हो सकता है, अपने विचार या फिर आर्टिकल,
हम्म, हम्म, हम्म। कौन कौन सी है संविधान प्रस्तावना में, कौन कौन सी स्वतंत्रता है?
विश्वास, धर्म उपासना की
ठीक है ना, ये पांच तरह की स्वतंत्रता जो है देता है। प्रतिष्ठा और अवसर की समता, इसका क्या मतलब? समता का मतलब,
इक्वलिटी की बात।
हम्म, प्रतिष्ठा और अवसर की समता का मतलब क्या हुआ बताएं भी। अवसर की समता तो समझते हो कि सबको अवसरों की समानता हो, है ना, इसीलिए आरक्षण का प्रावधान भी किया गया है, आप लोग समझते ही हो, है ना। और प्रतिष्ठा मतलब इज्जत भी ऐसा ना हो कि कुछ लोगों की इज्जत बहुत ज्यादा है, रिस्पेक्ट सोसाइटी में बहुत ज्यादा है, और कुछ लोगों को अस्पृश्य अनटचेबल माना जाता है, ये सब चीजें भी नहीं होनी चाहिए। व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता, ये भी बता दो।
सर गरिमा तो सर इससे पहले ही आपने उसी वर्ड से मिलता जुलता है।
हाँ हाँ हाँ, वही वही वही, बिल्कुल सम्मान वाला है वो, उसके साथ समझौता नहीं होना चाहिए।
सामान
हाँ।
राष्ट्र की एकता और अखंडता जो अगर सर कितनी भी डाइवर्सिटी हो, लेकिन एक राष्ट्र होने की जो भावना होती है, जैसे एक फॉरेन किसी ने कहा था कि इंडिया कोई राष्ट्र नहीं है, बल्कि एक अलग-अलग देशों का एक समूह के तौर पे उसने लिया था।
हम्म, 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 हाँ हाँ हाँ।
तो उन्होंने, उन्होंने कहा था कि जब इंडिया का चुनाव हो रहा था तो लोगों का प्रतिनिधित्व नहीं बल्कि राजवाड़ों का प्रतिनिधित्व था, प्योरली डेमोक्रेसी नहीं है इंडिया, उन्होंने ये कहा था।
हम्म, हम्म,
तो सर एक इसके कॉन्टेक्स्ट में भी आ जाता है कि हम अलग-अलग डाइवर्सिटी में ही भरे रहे, लेकिन एकजुट होने की भावना एक राष्ट्र में बनाती है, तो अखंडता इस में है।
हम्म। चलिए, बंधुत्व,
आपस में भाईचारे की बात आती है
भाईचारा जो है आपस में सब लोग मान के चलें कि हमें मिलके रहना है लंबे समय तक। राज्य का मतलब क्या होता है? स्टेट का।
सर। स्टेट के कुछ पॉलिसी होते हैं, जैसे कुछ नियम होता है, जैसे जनसंख्या होना चाहिए, लैंड होना चाहिए, और
हम्म, हम्म,
एक विधान की
सर हाँ सेंट्रल पावर होना चाहिए सर, एक प्रॉपर पावर होना चाहिए, सेंट्रल पावर होना चाहिए।
हम्म, हम्म। यूपीएससी ने पूछा था कि राज्य की परिभाषा क्या है, तो उसमें क्या क्या किया था ऑप्शन बताओ। एक संगठित सरकार होनी चाहिए, एक क्षेत्र होनी चाहिए चाहिए।
सर संप्रभुता भी होनी चाहिए, संप्रभुता भी होनी चाहिए राष्ट्र
हम्म, वो तो तो काम ही नहीं कर पाएंगे। चलिए <clears throat> अच्छी बात है, इसको लेकर प्रस्तावना को लेकर आपको दो चार चीजें याद रखनी है जो मैंने आप लोगों को लिखवा दी। अच्छा, प्रस्तावना मूल ढांचे का हिस्सा माना जा सकता है क्या?
यस सर,
बताओ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है
पूरी प्रस्तावना
कंप्लीट नहीं है सर, कुछ उसमें पार्ट है वो
क्या प्रस्तावना मूल ढांचे का हिस्सा है? इसका हाँ में जवाब दोगे या ना में? कैसे कह दोगे हाँ में?
पढ़ा सकता है।
पूरी प्रस्तावना थोड़ी ना है। क्या मौलिक अधिकार मूल ढांचे का हिस्सा है? पूरा मौलिक अधिकार भी नहीं। ऐसे नहीं चलता है, हवाबाजी में आंसर नहीं देना है। प्रस्तावना मतलब कुछ कुछ शब्द जैसे धर्मनिरपेक्षता है, ये अभी सुप्रीम कोर्ट ने निकाला है कि भाई धर्मनिरपेक्षता जो है मूल ढांचे का हिस्सा हो, ठीक है। लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, है ना, ये सब चीजें संविधान जैसे न्यायपालिका की स्वतंत्रता है तो मूल ढांचे का हिस्सा है। बट ऐसा थोड़ी है कि कंप्लीट सेगमेंट कोई हम उठा के, अभी तो खुद ही नहीं पता सुप्रीम कोर्ट को, तो हम कैसे कह दें। बस दो तीन चीजें याद रखनी है। प्रस्तावना संविधान का अभी वर्तमान कंडीशन ये है, ये अभिन्न हिस्सा है, सबसे लेट में ज्वाइन किया गया और ये मूल ढांचे का पार्ट नहीं है। इसके कुछ शब्द अगर पूछ ले यूपीएससी तो मूल ढांचे के अंदर शामिल किए जाएंगे, ठीक है। तो ये प्रस्तावना की चीजें भी यहाँ पे आप लोगों की खत्म होती हैं। आगे डालेंगे नीचे संघ तथा इसके क्षेत्र, संघ तथा इसके क्षेत्र। भारत में, अच्छा एक बात बताओ, भारत में भारतीय संविधान में संघ शब्द का इस्तेमाल है क्या? क्या है फिर?
यूनियन है।
राज्यों का संघ। तो राज्यों के संघ का मतलब क्या है? क्या कहता डॉक्टर अंबेडकर ने? एक तो समझौता नहीं और दूसरा अलग नहीं हो सकते। <clears throat> अच्छी बात है, वेरी गुड। राज्यों का संघ जो है वो दो चीजें अपने आप में डॉक्टर अंबेडकर ने क्लियर किया। एक समझौता नहीं है जैसे अमेरिका में, अमेरिका में क्या है, समझौता है, बट दूसरा अलग होने का राइट नहीं है, इसलिए भारत को राज्यों का संघ कहते हैं। तो नीचे चीज लिखेंगे, अनुच्छेद एक लिखो पहले। अनुच्छेद एक के अंदर क्या है? भारत अर्थात इंडिया, भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा, राज्यों का संघ होगा, अर्थात अर्थात यह संघ किसी समझौते का परिणाम नहीं है, यह संघ किसी समझौते का परिणाम नहीं है तथा तथा इन्हें भारत से अलग होने की स्वतंत्रता नहीं है, इन्हें भारत से अलग होने की स्वतंत्रता नहीं है। <clears throat> इसी अनुच्छेद के अनुसार, इसी अनुच्छेद मतलब एक के अनुसार ही भारतीय क्षेत्र को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है। भारतीय क्षेत्र को तीन श्रेणियों में बांटा जा सकता है। पहला, राज्यों के क्षेत्र, राज्यों के क्षेत्र। दूसरा, संघ राज्य क्षेत्र या संघ शासित प्रदेश, जो भी लिखना चाहो, यूटी। तीसरा, ऐसे क्षेत्र, ऐसे क्षेत्र जिन्हें कभी भी अधिग्रहित किया जा सके, है ना, ऐसे क्षेत्र जिन्हें कभी भी अधिग्रहित किया जा सके। अच्छा, अधिग्रहित क्षेत्र जो होते हैं <clears throat> उसका प्रशासन कौन करता है? केंद्र सरकार करेगी ना, राष्ट्रपति भी वही उसके माध्यम से ही, राष्ट्रपति के माध्यम से ही डील होगा, केंद्र सरकार उस चीज को देखेगी, है ना। <clears throat> क्या हम किसी क्षेत्र को सौंप सकते हैं क्या किसी को?
हाँ सर सौंप सकते हैं।
कैसे?
सर एक तो अमेंडमेंट की बात आती है और सर जस्ट कुछ दिन पहले हुआ भी ना बांग्लादेश के साथ तो सौंपा उन्होंने सौंप तो सकते ही है तब ना सौंपे
हम्म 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 हम्म, हम्म। हाँ हाँ हम्म हम्म। कैसे मैं पूछ रहा हूँ, मतलब सामान्य बहुमत से, विशेष बहुमत से?
विशेष बहुमत सर।
विशेष बहुमत के माध्यम से, है ना। चलिए अच्छी बात, ये सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा था।
बहुमत के दूसरे या तीसरे टाइप का।
अच्छा एक बात बताओ, अगर हमारा चीन के साथ बाउंड्री, तो चुप रहेंगे भाई ये सॉरी, सीमा समझौता जो है उसके लिए कौन सा संशोधन करना होगा? मान लो हमारा चीन के साथ अभी विवाद चल रहा है सीमा को लेकर, है ना, और हम कल को किसी एक चीज पर एग्री हो जाए, मान लो फॉर एग्जांपल हम ये कहें कि भाई अक्साई चीन हमें दे दो, हम आपको अरुणाचल देते हैं, मुझे पता है ये सब नहीं होगा, दिल पे नहीं लेना है, बट मान लो हम इस पे आ जाएं कि अरुणाचल हम कहते हैं कि आप रख लो, हम ये रख लेते हैं, तो इस चीज को लेकर कौन सा समझौता होगा? अच्छा दूसरी चीज एक और बताओ, चलो मैं कहता हूं कि सीमा रेखा है, चलो और आसान कर देते हैं आपको, इतनी सीमा है ये, है ना, इसको लेकर कोई हो गया कि हम मान लो वो हमारे क्षेत्र में आ रखे हैं, हम उसके क्षेत्र में हैं या नहीं है, जो भी समझ लो, इसको लेकर कोई समझौता हुआ है, सीमा विवाद सॉर्ट आउट हो गया है, खत्म हो गया सीमा विवाद, इसको लेकर जो समझौता है वो कौन से बहुमत से पारित करना होगा?
इसके लिए संविधान में संशोधन होगा क्या? नहीं। इस चीज को याद रखेंगे, अगर किसी सीमा विवाद को सॉर्ट आउट करना है उसके लिए संविधान में संशोधन करने की जरूरत नहीं है, चाहे सामान्य बहुमत हो, विशेष हो, कुछ भी हो। बट अगर हम कोई अधिग्रहित क्षेत्र जो है किसी को क्षेत्र अपना दे रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा? समझो, बहुमत करना होगा। ऐसे नहीं हम दे सकते हैं। ये आप लोगों को ऑलरेडी पता है, बस मैंने आपको रिवाइज करवा दिया है। ठीक है, भारत का क्षेत्र का मतलब क्या होता है, क्या क्या शामिल होगा इसमें?
राज्य भी आएँगे, यूटी भी आएँगे और जो भविष्य में कभी
अच्छा, भारतीय संघ का मतलब
केवल
Federal of the state union of the state union of the state.
है भा क्या नहीं, <laughs> इंग्लिश नहीं पूछ रहे हैं। भारतीय संघ का मतलब में क्या क्या आएँगे और भारत के क्षेत्र में क्या क्या आएँगे, इसमें क्या आएगा?
भारतीय क्षेत्र में भारतीय क्षेत्र में वो इलाके भी आएँगे जो फॉरेन मतलब फॉरेन मिनिस्ट्री के द्वारा फॉरेन में वो जो एक होता है ना तो
तुम अलग ढर्रे पे क्यों चले जाते हो ना?
मुख्यालय सॉरी सर मुख्यालय की बात बात है तो वो भी
हाँ हाँ, मेरे को सिर्फ इतना बता दो इसमें क्या आएगा।
सर इसमें जहाँ पर शासन होता है वो वहाँ तक।
ऐसे नहीं,
समुद्र तट के जगहों पर जो है।
अरे यार ऐसे नहीं, राज्य सिर्फ इसमें आएँगे और इसके अंदर सब कुछ आएगा, राज्य, यूटी और अधिग्रहित क्षेत्र। इतना आप लोग कंफ्यूज क्यों होते हो? <clears throat> सिंपल सी बात पूछ रहा हूं, वो बताओ आप लोग मुझे सीधा तीन वर्ड में। हाँ रानी सही कह रहे हो, क्षेत्र लेने में संशोधन। ठीक है, भारत का क्षेत्र भी याद रखना है और राज्यों का संघ भी याद, भारत का संघ भी याद रखना है। <clears throat> नीचे लिखो केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन, केंद्र शासित या यूटी के प्रदेशों का प्रशासन, इसमें लिखो कुछ। अच्छा, बांग्लादेश वाला जो किया था कौन सा संशोधन था वो? कैसी बातें कर रहे हो वैभव?
हंड्रेड हंड्रेड
हंड्रेड, ठीक है ना। तो सौवां संविधान संशोधन था जिससे हम लोगों ने बांद्रा, बांग, बांग्लादेश को कुछ टेरिटरी सौंपी थी और उसका जो है हम लोगों ने निपटारा किया था। इसमें लिखो यूटी वाले में पहला पॉइंट लिखो, इस संबंध में, इस संबंध में संविधान के भाग आठ में प्रावधान किए गए हैं। इस संबंध में संविधान के भाग आठ में संविधान प्रावधान किए गए हैं।
दूसरा पॉइंट, इनका प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त, इनका प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक के माध्यम से होता है। इनका प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रशासक के माध्यम से होता है। यहां पर इसी लाइन में लिख लेना, यहां पर प्रशासक राष्ट्रपति का एक एजेंट है। यहां पर प्रशासक राष्ट्रपति का एक एजेंट है, ना कि राज्य का प्रमुख। प्रशासक राष्ट्रपति का एक एजेंट है, ना कि राज्य का प्रमुख। देख लो नीचे, उपराज्यपाल कहां कहां पे और प्रशासक कहां कहां पे। उपराज्यपाल देखो कहां पे, दिल्ली, एलजी लिखो, एलजी कहां पे, दिल्ली, पुदुचेरी, अंडमान निकोबार और बोलो
शासन को नहीं तो इसी तीनों में है।
जम्मू कश्मीर, लद्दाख, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। प्रशासक का लिखो नीचे, चंडीगढ़, दादरा नगर और दमन एंड दीव, दादरा नगर और दमन एंड दीव तथा लक्षद्वीप, लक्षद्वीप। फिर लिखो नीचे, दिल्ली, पुदुचेरी तथा जम्मू कश्मीर में, दिल्ली, पुदुचेरी तथा जम्मू कश्मीर में विधानसभा, विधानसभा तथा मंत्रिपरिषद का प्रावधान है। विधानसभा तथा मंत्रिपरिषद का प्रावधान है। तो लिखो दिल्ली के मामले में लिखो नीचे दिल्ली, इसकी विधानसभा, इसकी विधानसभा समवर्ती सूची तथा राज्य सूची, समवर्ती सूची तथा राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। समवर्ती सूची तथा राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकती है। ब्रैकेट में लिख लो सार्वजनिक व्यवस्था कॉमा पुलिस तथा भूमि को छोड़कर। ब्रैकेट में लिख लो सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस तथा भूमि को छोड़कर।
अगला लिखो, जम्मू कश्मीर विधायिका, अगला पॉइंट, जम्मू कश्मीर विधायिका समवर्ती सूची तथा राज्य सूची, जम्मू कश्मीर विधायिका समवर्ती सूची तथा राज्य सूची के अंतर्गत आने वाले विषयों के अंतर्गत आने वाले विषयों पर कानून बना सकती है, पर कानून बना सकती है। ब्रैकेट में लिख लेना, सार्वजनिक व्यवस्था और पुलिस को छोड़कर। याद रखना भाई ये इंपॉर्टेंट है, सार्वजनिक व्यवस्था और पुलिस को छोड़कर। अगला पॉइंट, पुदुचेरी, पुदुचेरी डैश करके शॉर्ट में लिख लो, समवर्ती तथा राज्य दोनों सूचियों पर कानून, उस पर रोक नहीं है भाई, बना सकती है पूरा। पुदुचेरी समवर्ती तथा राज्य सूची दोनों पर कानून बनाने में सक्षम। एक अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो भी, संविधान में, संविधान में अधिग्रहित क्षेत्रों के लिए, संविधान में अधिग्रहित क्षेत्रों के लिए कोई अलग प्रावधान नहीं है। अंडरलाइन कर लेना भाई इसको, संविधान में अधिग्रहित क्षेत्रों के लिए कोई अलग प्रावधान नहीं है। अगला पॉइंट, मतलब कहने का मतलब ये है कि हमने कोई अलग से एक भाग नहीं बना रखा संविधान में कि कल को बांग्लादेश से हमने ये टापू ये ले लिए, जो भी चीजें इस पर प्रशासन इस तरीके से लागू होगा, ऐसा कुछ नहीं। वो केंद्र सरकार तय करेगी, उसी तरीके से प्रशासन चलेगा। तो अगर यूपीएससी इस फॉर्म में पूछे कि अधिग्रहित क्षेत्रों के लिए अलग से प्रावधान है संविधान में, तो इसके चक्कर में नहीं फंसना। अगला पॉइंट लिखेंगे, यूटी के लिए, यूटी के लिए संसद तीनों सूचियों पर कानून, शॉर्ट में लिख लो, संसद तीनों सूचियों पर कानून। अगला, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति अंडमान निकोबार, शॉर्ट में लिख लिया करो A and N, Andaman Nicobar comma Lakshadweep, Lakshadweep comma Dadra Nagar Haveli, Dadra Nagar Haveli, Daman and Diu, Daman and Diu की प्रगति हेतु नियम बना सकते हैं। इस बार यूटी इंपॉर्टेंट है भाई लक्षद्वीप के चलते।
है ना। तो दमन एंड दीव की प्रगति और शांति हेतु नियम बना सकते हैं। फिर लिखो राष्ट्रपति द्वारा बनाए नियम, अगला पॉइंट लिखो, राष्ट्रपति द्वारा बनाए नियम संसद के कानून के समान होंगे। राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए नियम संसद के कानून के समान होंगे। अगला पॉइंट, संसद, संसद यूटी के लिए, यूटी के लिए हाई कोर्ट, शॉर्ट में लिख लो एचसी, उच्च न्यायालय स्थापित कर सकती है। संसद करेगी भाई, संसद यूटी के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। नीचे लिख लो दिल्ली के संबंध में कुछ चीजें लिखो। दिल्ली के लिए विशेष प्रावधान, दिल्ली के लिए विशेष प्रावधान। पहला, 69 संशोधन, उनहत्तरवां संशोधन दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहता है या परिभाषित करता है। दूसरा, 70 सदस्यीय विधानसभा। अच्छा, ये सब सीधे चुने जाएँगे या इसमें नॉमिनेशन भी है?
मनोनीत भी है।
कितने?
सर दो है ना?
70 सदस्यीय विधानसभा जिसमें सभी प्रत्यक्ष चुने जाएँगे, मतलब जो सभी जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुने जाएँगे, सभी जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुने जाएँगे। तथा, तथा मंत्री कितने होंगे भाई?
दस। तो इसका
15% के 10%,
इसका दस प्रतिशत
तो कितने हो गए 70 का? 7। तो लिखो 7 सदस्यीय मंत्री परिषद, और ब्रैकेट में लिख लेना 10%। याद रखना भाई, नॉर्मल 15% है कैबिनेट की रेंज, बट इसके लिए 10% की व्यवस्था की गई है। 7 सदस्यीय मंत्री परिषद की व्यवस्था है। चुनाव कौन कराएगा? भारत का चुनाव आयोग, नीचे लिख लो, भारत का चुनाव आयोग चुनाव का संचालन।
अच्छा, जो एलजी होता है वो अध्यादेश जारी कर सकता है क्या? एलजी जो होता है दिल्ली का, अध्यादेश जारी कर सकता है क्या वो, या केंद्र सरकार ही करेगी? तो लिखो, उपराज्यपाल को, उपराज्यपाल को अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति, उपराज्यपाल को अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति प्रदान की गई है। अच्छा, कौन सा मिनिस्ट्री के तहत वर्क होता है भाई यूटी के संबंध में? कौन सी मिनिस्ट्री डील करती है भाई केंद्र शासित प्रदेशों को? कौन सा मंत्रालय? कौन मारा था तुक्का? तुक्का ही मारो, कोई दिक्कत नहीं है। गृह मंत्रालय लिख लो, गृह मंत्रालय, गृह मंत्रालय यूटी के संबंध में कानून, यूटी के संबंध में कानून कॉमा वित्त, कानून कॉमा वित्त और बजट से संबंधित, बजट से संबंधित सभी मामलों का नोडल मंत्रालय है, सभी मामलों का नोडल मंत्रालय है। जल्दी से भाई एक तरफ लिखेंगे राज्य, एक तरफ लिखेंगे यूटी। शॉर्ट में लिखा देता हूं तीन चार पॉइंट, ताकि आपको अगर पूछ ले तो फंसो ना आप लोग। एक तरफ लिखोगे राज्य, एक तरफ यूटी। शॉर्ट में लिखते चलो। पहला, केंद्र, इस राज्य की तरफ लिखेंगे केंद्र के साथ संघीय संबंध, केंद्र के साथ संघीय संबंध। दूसरा, उस तरफ लिखेंगे एकात्मक संबंध, उस तरफ लिखेंगे केंद्र के साथ, मतलब शॉर्ट में लिख लो एकात्मक संबंध। इसमें दूसरा लिखेंगे राज्य में शक्तियों का केंद्र के साथ साझा वितरण करते हैं, शक्तियों का केंद्र के साथ साझा वितरण करते हैं।
दूसरा उस तरफ लिखेंगे इनका प्रशासन और नियंत्रण, इनका प्रशासन और नियंत्रण सीधे केंद्र द्वारा किया जाता है। इनका प्रशासन और नियंत्रण सीधे केंद्र द्वारा किया जाता है। इसमें तीसरा पॉइंट लिखेंगे, राज्य में यह स्वायत्तता रखते हैं, ऑटोनोमस होते हैं ये, यह स्वायत्तता रखते हैं। और इसमें उस तरफ लिखेंगे तीसरा, यह स्वायत्तता नहीं रखते हैं। एक सवाल यूपीएससी ने प्री में पूछा था अभी, मैं फिर से एक बार यहाँ पे बता देता हूं, कंफ्यूज मत होना, और दो तीन बार आया सवाल ये। सवाल ये है, क्या राज्य अपने क्षेत्र में स्वतंत्र है क्या? नहीं, गलत बात है, ये इंडिपेंडेंट नहीं है, क्या है? स्वायत्त। तो ये वर्ड थोड़ा सा ध्यान रखें। उस तरफ लिखेंगे यह स्वायत्तता नहीं रखते हैं, यूटी वाले यह स्वायत्तता नहीं रखते हैं। फिर इसमें चौथा लिखो, राज्य में प्रशासनिक व्यवस्था में एकरूपता होती है, प्रशासनिक व्यवस्था में एकरूपता होती है। और उस तरफ लिखेंगे प्रशासनिक व्यवस्था में, शॉर्ट में लिख लो एकरूपता नहीं, हाँ इतना तो अब आप समझने लगे हो, एकरूपता नहीं। इसमें लिखो कार्यकारी प्रमुख राज्यपाल होते हैं, कार्यकारी प्रमुख राज्यपाल होते हैं, तथा यही मतलब, या फिर लिखो तथा राज्यपाल ही, तथा राज्यपाल ही राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है, तथा राज्यपाल ही राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है। उस तरफ लिखेंगे कार्यकारी प्रमुख, डैश देके लिखो प्रशासक, प्रशासक कॉमा उप राज्यपाल एलजी कॉमा मुख्य आयुक्त हो सकता है, प्रशासक कॉमा उपराज्यपाल कॉमा मुख्य आयुक्त हो सकता है, तथा, तथा प्रशासक राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में काम करता है, प्रशासक राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में काम करता है। अब वो तीनों लिख लो शॉर्ट में, आयोग जो है राज्य पुनर्गठन आयोग, बस एक एक लाइन में लिख लो जल्दी से। पहला धर आयोग 1948, धर आयोग 1948, इसके आप सामने लिखो, इसने, इसने ऐतिहासिक कॉमा भौगोलिक, इसने ऐतिहासिक कॉमा भौगोलिक कॉमा प्रशासनिक, ऐतिहासिक कॉमा भौगोलिक कॉमा प्रशासनिक कॉमा सांस्कृतिक, सांस्कृतिक तथा आर्थिक आधार को, आर्थिक आधार को प्रमुख माना, आर्थिक आधार को प्रमुख माना। मतलब इसने कहा कि राज्य पुनर्गठन इनके आधार पे होना चाहिए, ये सब चीजों के आधार। दूसरा लिखो, 1948 में ही जेवीपी समिति, 1948 में ही जेवीपी समिति, इनके बाद इसमें लिखो, इसने औपचारिक रूप से, इसने औपचारिक रूप से अस्वीकार कर दिया, इसने औपचारिक रूप से अस्वीकार कर दिया कि राज्यों का पुनर्गठन, कि राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पे हो, राज्यों का पुनर्गठन भाषा के आधार पर हो। और लास्ट लिखेंगे आप लोग फजल अली आयोग 1953, फजल अली आयोग 1953, इसके बारे में लिखेंगे, इसने भाषा को मुख्य आधार माना, इसने भाषा को मुख्य आधार माना तथा एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। एक राज्य तथा एक भाषा के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। ठीक है भाई, तो आज आप लोगों का यहीं पे चीजें रुकेंगी। कल से हम लोग आगे की चीजों को, आगे की कहानी को कंटिन्यू करेंगे। आप लोग रेगुलर रहेंगे। इसमें कोई बच्चा ऐसा भी है क्या जो डेमो लेने आया है या एडमिशन वाले हैं सब? डेमो वाला भी है कोई? नहीं। चलिए भाई, आप लोग कल जो है आप लोगों से मुलाकात होगी और हम लोग कंटिन्यू करते हैं, खींचते रहेंगे हम लोग। तेरह क्लास है हमारे लिए पॉलिटी के लिए, हम लोग पूरा कोशिश करेंगे कि पूरा पॉलिटी रिवाइज वही लिखवाएंगे जो आप लोगों को मतलब भूल सकता है या जो चीजें मुझे लगता है जरूरी। बाकी आप लोग ज्यादा समझदार तो हैं। Thank you.